चार दिन भी ऐसे घर पे बैठ जाता हूँ तो मुझे लगता है कि अब निकलना है, कुछ गलत हो रहा है या मेरी बॉडी फंसी हुई है गुड़गांव में, मेरी आत्मा भटक रही है पहाड़ों में।
हाँ। कुछ गलत हो रहा है समथिंग <laughs> पहाड़ों में जा चुकी है।
<laughs> ये लोगों को लगता होगा कि पैसा आने के बाद ऐसी बातें बोलते हैं, तो मैं बोल रहा हूँ ताकि आपको पता चले कि पैसा आ गया है।
हाँ। <laughs>
<laughs> मुझे घर पालना है, मेरी माँ राह तक रही है वहां पर कि बेटा आएगा रोटी आटा लाएगा तो मैं रोटी बनाऊंगी, एक खाऊंगी, दो उसको खिलाऊंगी।
पनीर बनाऊंगी।
Funny आदमी हो या ना हो, लेकिन आप तुम्हारे अंदर पंच आ रहा हो ना, तो जब तक नहीं निकलता ऐसा लगता है कि भाई गैस बन जाएगी।
हाँ। <laughs>
स्टेज पे गया तो यही है कि पैंट में मूतना रह गया था बस। <laughs> चला गया वो वीडियो, डलता गया खट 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 यूट्यूब पे।
Oh fuck, oh fuck.
और फिर यूट्यूब ने खुद ही, बंदा सोचा होगा ये क्या डाल रहा है, ये क्या डाल रहा है, वो जो बंदर रहा होगा, हो सकता है अगर कोई हो। फिर थोड़ी देर में अरे साहब ये क्या डाला जा रहा है भाई, ये क्या डाल रहा है। और Momos जो मैंने खाया दिल्ली में, भाई एकदम
आय हाय हाय हाय। बात बोली नहीं जा रही, एकदम मुंह पे पानी आ गया।
कि Breaking Bad सीरीज की बात कर रहे हैं, इन केस किसी को नहीं पता, अगर आपने वो सीरीज नहीं देखी तो आप अपनी लाइफ का एक बहुत बढ़िया कंटेंट मिस कर रहे हो।
Hello everyone, welcome to Kaafi Wild Hai Show with GuptaJi. आपको लग रहा होगा GuptaJi इतने सारे पॉडकास्ट चल रहे हैं, उसमें एक और पॉडकास्ट क्यों? तो यार मुद्दा ऐसा है, पिछले दस साल के करियर में ना मैं बहुत सारे लोगों से मिला हूँ जिनकी बहुत सारी इंटरेस्टिंग कहानियां हैं, बहुत सारे इंटरेस्टिंग किस्से हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, आपको इंस्पायर करना चाहता हूँ, आपको एंटरटेन करना चाहता हूँ। अब क्योंकि मैं एक Comedian हूँ तो वो सारी किस्से कहानियां एक फन वे में, एक लाइट हार्टेड वे में, एक वाइल्ड वे में मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो गाइज आपका स्वागत है इस नए सफर में, presenting to you Kaafi Wild Hai Show with GuptaJi. Hello everyone, welcome to Kaafi Wild Hai Show with GuptaJi. और आज हमारे साथ हैं वो इंसान जो Kal Ki Chinta Nahi Karta, <laughs> Ravi Gupta. कैसे हो रवि?
बहुत बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
हाथ मिला रहा हूं मैं।
सॉरी, हाँ सॉरी भाई, सॉरी। इसको अगर करना है फिर से करना है क्या?
नहीं नहीं नहीं, क्यों करना, इसी में स्टार्ट कर देंगे हम, कट एक बार।
मैं तो, मैं तो ऑडियंस को प्रायोरिटी दे रहा था कि आप हाथ जोड़ रहा था उनसे जो है।
<laughs> नहीं नहीं, बढ़िया है बढ़िया, ऑडियंस से बातें हो गई, अब हमसे बात करते। कैसे हो आप, क्या चल रहा है?
एकदम बढ़िया लाइफ चल रही है, थोड़ा
लाइफ चल रही है। आज शाम को शो है, एक्साइटेड?
क्या एक्साइटेड कितना
<laughs> अरे एक्साइटेड होना चाहिए यार, लाइव शो के लिए एक्साइटेड लाइव।
ये तो लाइफ का पार्ट है, मतलब हम इसमें कितना एक्साइटेड रहेंगे, बस ठीक है। जिस दिन शो नहीं होता उस दिन मजा नहीं आता, बाकी जिस दिन शो होता है लगता है कि हाँ भाई आज कुछ होगा, शाम को करेंगे शो वगैरह, बढ़िया।
अच्छा, अभी तो बैक टू बैक चल रहा है, बस चल रहा होगा एकदम।
हाँ हाँ चल रहा है बढ़िया, मजा आ रहा है।
Travel, Travel आप बहुत कर रहे थे, कब Travel, लास्ट Travel कहाँ कर गए हो? मुझे लगा आप इस हफ्ते भी कहीं थे ना पहाड़ों में ही।
हाँ पहाड़ों में आ, मैं पहले गया अल्मोड़ा, फिर वहाँ से आया नैनीताल, फिर वहाँ से आया बनारस।
ओके।
बनारस में शो भी था, उसके लिए भी आया।
<laughs> ये उसके लिए भी है, वाह वाह वाह।
तो अब हाँ। <laughs> तो अ, जो है अ, मैं Travel करता हूँ बेसिकली शोज़ के लिए तो करता ही हूँ, पर मुझे बहुत पसंद है Travel करना।
<laughs> अच्छा, क्यों?
पहले तो <laughs> पहले तो अ, बकचोदी के चक्कर में करता था, मज़ा आता था।
<laughs> अच्छा।
फिर धीरे-धीरे लगा कि यार खुशी मिल रही है मुझे।
अच्छा।
मुझे लगा Travel जो है ना मतलब मुझे बहुत अ, अच्छा महसूस कराता है। मैंने जैसे एक चीज़ जो खोज लिया है कि कोई चीज़ किसी को खुश करती है, तो मुझे Travel में जो है मिलता है।
राइट। मजा आता है।
हाँ, कि मैं जब भी 4 दिन भी ऐसे घर पे बैठ जाता हूँ, तो मुझे लगता है कि अब निकलना है।
हाँ। कुछ गलत हो रहा है, सम
कुछ गलत हो रहा है या मेरी बॉडी फँसी हुई है गुड़गाँव में, मेरी आत्मा भटक रही है पहाड़ों में।
<laughs> पहाड़ों में जा चुकी है।
<laughs> यही है।
अच्छा, तो Travel ये कब से कर रहे हो आप? शुरू से कर रहे हो?
मेरे को मेरा एक दोस्त उस टाइम था मोहित, अभी भी वो मानता है मुझे और <laughs>
<laughs> पू, पूरा नाम ही बता दो उसका जब आपने इतना बताया।
तो मोहित मोरानी करके एक Comedian है और
जी। अभी लास्ट आई थिंक ट्रिप में आपके साथ ही थे, तो अभी तक तो दोस्ती थी लास्ट दो चार दिन तक तो।
देखो वो पहला पहला ट्रिप जो है उसने मेरे को लाइफ में करा, उसके लिए मैं बहुत थैंकफुल हूँ कि हाँ, क्योंकि अ, मेरी जॉब वॉब छूट गई थी और उसने बोला कि भाई हम लोग रात में कहीं निकल रहे हैं घूमने के लिए, मैं घूमने का शौक उतना था नहीं।
अच्छा। अच्छा। अच्छा।
तो बोला अरे नहीं यार चलो। मैंने भी सोचा भाई देखो यार अ, कल ऑफिस ऑफिस तो जाना है नहीं, पर मैं पैसे वैसे है नहीं मेरे, बोल बोल मैं कर दूंगा, ठीक है।
हाँ। हाँ।
तो रहा पहाड़ों पे ले गए, बड़े खूबसूरत जगह थी वो, जंगलों के बीच में, जियोली कोट है, हॉट्स हॉस्टल है वहाँ पे, बहुत सुंदर है अगर आपको जाने का मन करे तो।
अच्छा। कहाँ थी ये? अच्छा, पता नहीं। अच्छा।
आ, वहाँ पर मैं गया,
हाँ।
बड़ा अच्छा लगा, बहुत दिमाग हल्का हो गया एकदम।
अच्छा, मजा ही आ गया। हाँ।
और पहले ज़्यादा पहले ज़्यादा हल्का हो गया दिमाग, तो हल्का था ही मेरा।
<laughs>
तो आ, फिर लगा यार ये तो बड़ा खूबसूरत अनुभव है मेरी ज़िंदगी का और इसको और करना चाहिए।
अच्छा।
तो मैंने बोला कि और पैसे चाहिए मुझे मोहित, तो उसने बोला नहीं भाई।
हाँ। <laughs> ये, ये एक नशा था जिसकी मैंने लत लगवा दी है, अब खुद कमाओ खुद।
हाँ, अब तो खुद कमाओ, जैसे वो कॉलेज में बेचते नहीं है, ड्रग्स बेचते हैं कि पहले पुड़िया ट्राई करो यार दोस्त हूँ मैं तुम्हारा, उसके बाद फिर वो आदमी तड़पने लगता है कि मुझे चाहिए, तुझे मेरे लिए काम करना होगा।
<laughs>
<laughs> तो
तभी मैं देखता रहता हूँ, आप नोएडा के काफी शोज करते रहते हो जो कौन मोहित मोरानी का वेन्यू है।
भाई दोस्ती दोस्ती के चक्कर में नोएडा जाना भाई बहुत बहुत ज्यादा ही आ, वो ही Travel मुझे नहीं पसंद।
<laughs>
दिल्ली से नोएडा दो घंटे लग जाते हैं।
आप तो गुड़गांव में रहते हो।
गुड़गांव से नोएडा, हाँ गुड़गांव से नोएडा बहुत ज्यादा ही खराब स्थिति है।
हाँ, हाँ, एक दिन पहले निकल रहे हो।
आ, तो
ये कब की बात थी, कौन से ईयर की बात है Travel?
मुझे लगता है कि ये बात होगी 2019
अच्छा, तब से अनएम्प्लॉयड थे मतलब आप।
हाँ।
<laughs>
मैं हाँ 2018-19 फिर छोड़ी फिर बाद में नौकरी करी भाई मैंने ऐसे कुछ ना कुछ दिन हाँ नहीं रहा क्योंकि मुझे लगा कि Travel तो हो रहा है पैसे नहीं आ रहे।
अच्छा, दोबारा की है? अच्छा। <laughs> पैसे नहीं आ रहे, नशा कैसे करूँ?
हाँ क्योंकि Travel करते टाइम एक चीज़ जो सबसे ज़रूरी लगती है बीच में खाना पड़ता है।
हाँ। <laughs> पहुँच तो जाओगे किसी के साथ।
पहुँच जाओगे आप रुक जाओगे पर सो तो भाई बहुत सुलाया लोगों ने मुझे अपने साथ कि तुम पैसे का टेंशन मत लो तुम सो जाओ मेरे साथ।
सो भी जाओगे चलो जैसे तैसे। हाँ, हाँ।
अब वो हालात ऐसे थे कि मुझे करना पड़ा लेकिन अब मैं
<laughs> अमीर हो गया हूँ, अब ज़रूरत नहीं है। अब कोई ज़रूरत नहीं है किसी के साथ सोने की अब, लेकिन खाने की ज़रूरत अभी
अब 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 जो है मैं सेल्फ वो हो गया हूँ सफिशियंट और सेंटर्ड।
सस्टेन सफिशिएंट। हाँ। अच्छा, अच्छा।
तो हाँ तो फिर तब मैंने घूमा था।
अच्छा, और तब से घूम, और पहाड़ों का ही शायद आपको शौक है।
हाँ बीच बीच मुझे पानी है बस और कुछ नहीं।
अच्छा, बहुत और भी कुछ है बीच में जो लोगों को पसंद आता है भी?
पानी है। नहीं मुझे मुझे ऑनेस्टली गोवा या तो बहुत ज़्यादा चला गया मैं या वो है ठीक है।
अच्छा। छु-
ये मैं दारू वारू पीता नहीं हूँ तो वो पार्टी वाला भी हिसाब किताब मेरे को है नहीं मतलब मुझे शोर शराबा बिल्कुल पसंद ही नहीं है।
हाँ, वो भी आप राइट। अच्छा।
तो एक दो बार गया पार्टी फिर मुझे लगा कि बात नहीं कर पा रहे भाई यहाँ पर क्या मतलब नाचना ठीक है अब हो गया नाच लिए अब क्या करना है।
<laughs> हाँ, हाँ, हाँ।
और सीन ये है कि दारू पीने वाले जो कंपनी होती है अब उनके साथ अगर जो इंसान नहीं दारू पीता उसके लिए बड़ा मुश्किल है।
हाँ। ऑकवर्ड हो जाता है, ऑकवर्ड हो जाता है।
कितना ही तुम चखना खा के बैठे रहोगे।
और वो सामने वाला आपको पुश करे जा रहा है कि भाई पियो पियो पियो, और आप कह रहे हो नहीं पीना भाई नहीं पीना, वो लेवल मैच ही नहीं होगा।
हाँ पी लो पी लो। तो वही गोवा इज लाइक पार्टी वाला हब। साउथ गोवा गया हूँ मैं अगोंडा वगैरह।
हाँ, जो पीस, पीसफुल एरिया है, मजा आता है।
वो थोड़ा बढ़िया पीसफुल है बट पहाड़ों का कोई मुकाबला नहीं कहीं पर भी।
हाँ, हाँ। अच्छा।
पहाड़ों का कोई मुकाबला नहीं।
अच्छा, सही है।
वो जैसे ही पहाड़ मुझे दिखने शुरू होते हैं मेरा दिमाग का खड़ा हो जाता है।
<laughs> I have arrived.
<laughs> मुझे लगता है कि भाई सब Osho हूँ मैं और बस बढ़िया लगता है मुझे।
<laughs> This is what my soul is calling. <laughs> तो कुछ आपको मतलब मिला कुछ चेंज अपनी पर्सनालिटी में या अपने जैसे, अ, आज के टाइम में मेंटल हेल्थ पे एंजाइटी हो जाती है या कुछ और भी वर्ड्स हैं?
देखिए पहाड़ों मैं तो चलो पहाड़ का स्पेसिफिक हूँ पर जितना ज़्यादा आप घूमते हो मुझे लगता है आपके अंदर का जो अभिमान है कम होता जाता है।
हम्म। हाँ। अच्छा।
आप और ज़्यादा छोटा महसूस करते हो। आपको लगता है कि दुनिया में इतने सारे लोग हैं एक पैटर्न के साथ जी रहे हैं अलग अलग जगह पे अलग अलग जगह पे सब अपनी ज़िंदगी जी रहे हो तुम भी बस उस पैटर्न का बहुत छोटा सा हिस्सा मात्र हो।
हाँ। हाँ, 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 हाँ। छोटा सा हिस्सा, हाँ।
कोई और घूम रहा होगा तो उसकी जर्नी में तुम मिलोगे।
राइट।
तो हम वो हैं हम जहाँ हैं हमने उसको अपनी दुनिया बना रखी है और उसी में हम राजा हैं उसी में हीरो हैं उसी में चार लोग हमको जान रहे हैं हम खुश हैं।
हाँ। हाँ।
लेकिन आप जितना ज़्यादा घूमते हो आपको अपनी सूक्ष्म होने का एहसास होता है।
राइट।
तो मुझे लगता है वो आपको बहुत ज़्यादा ग्राउंडेड रखता है, आप जितनी यात्राएँ करते हो। अगर स्पिरिचुअल वे में या बहुत अच्छे से, तो मुझे घूमने से मुझे ये समझ में आया कि ये मुझे मैं अपने आप को बहुत बेहतर इंसान के रूप में पाता हूँ।
राइट। अच्छा, अच्छा। कोई क्रेज़ी इंसिडेंट हुआ अभी आपका रिसेंटली या बीच में, जिसमें आपको लगा हो भैंस की आँख ये क्या हो गया? मतलब जैसे होता है ना गाड़ी फँस गई। जैसे मैं एक बार स्पीति गया था जब फर्स्ट टाइम मैं अपने दोस्तों के साथ और म हम मतलब उससे पहले लैंसडाउन गए थे।
हुँ। हुँ।
मतलब लैंसडाउन के बाद सीधा हम 4 दोस्तों ने कहा अब स्पीति जाएँगे और स्पीति गए तो <clears throat> अब कार किराए की लेके गए तो हम यहाँ से निकले फिर शिमला गए, शिमला से कहीं गए, फिर वहाँ से नाको विलेज पड़ता है, नाको से स्पीति गए, स्पीति से काज़ा, काज़ा से चंद्रताल।
हुँ, हुँ।
ये पूरा रूट कर रहे हैं और 5वें दिन में क्या हुआ जो किराए की कार थी उसके ब्रेक थोड़े से वीक होने लग गए और क्योंकि हम फर्स्ट टाइम गए थे तो हमारे को पता नहीं था ब्रेक पैड, ब्रेक शूज़ लेके जाने होते हैं।
हुँ, हुँ। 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 हुँ।
और जब हम चंद्रताल पहुँचने वाले हैं तो कुछ 4 किलोमीटर का पैच है और ऐसे सिंगल रो रोड क्या है वो ऑफ रोडिंग चल रही है और लेफ्ट में खाई है और राइट में मतलब पहाड़ है और रात का टाइम हो रहा है 5-6 बजे ना और झरना ना अब क्योंकि दिन में धूप थी तो अब जो बर्फ़ है वो पिघलने लग गई तो झरना भी बहुत तेज़ी से प्रेशर आ रहा है और सडनली हमारा ब्रेक फ़ेल हो गया, ठीक है?
हुँ। हुँ। हुँ।
अब हम हैंड ब्रेक पे कार चला रहे हैं, ठीक है?
हाँ।
और फिर एक आया ऐसा पैच जहाँ से ना ऊपर से बहुत ज़्यादा झरने से पानी गिरे जा रहा है और हम 4 लोग थे तो हमने फाइनली ये डिसाइड किया कि 2 लोग कार में बैठेंगे और 2 पैदल जाएँगे, कि जो मरेगा एटलीस्ट जो बचेगा वो घर वालों को सूचित कर पाए कि ऐसे मरे हैं।
हुँ। हुँ, हुँ। <laughs> अरे यार!
तो फिर ह हैंड ब्रेक पे चलाई और जिस रास्ते में आते हुए वहाँ के लोकल ड्राइवर ने हमें 15 मिनट लिए थे, वो हमें साढ़े 4 घंटे लगे थे हैंड ब्रेक पे क्योंकि हम 10 की स्पीड पे चला रहे थे सिंगल रोड पे।
हुँ। हाँ। भाई तो फ़ोन कर दिया था घर वालों को?
ये प अरे चंद्रताल में तो नेटवर्क मतलब 48 घंटे का नेटवर्क का लैग होता है, मतलब वहाँ पे नेटवर्क है ही नहीं। वहाँ अगर आप कभी जाओगे स्पीति में चंद्रताल, अब तो आ गया होगा, मैं 16 की बात कर रहा हूँ, नेटवर्क था ही नहीं, मतलब काज़ा में ही नहीं था।
ओह! हुँ। बॉडी ठिकाने के लिए लगाने के लिए ये सब जगह बहुत सही रहती
बॉडी भाई प वहाँ तक पहुँच गए तो शायद आपकी ठिकाने को जगह ना मिले, वो ऐसी जगह।
हुँ।
तो ऐसा कोई इंसिडेंट मतलब जिसको अ, जो जैसे मेरे माइंड में पूरी इमेज अभी आ जाती है वो सुन के।
मैं समझ गया वो तो मतलब ज़िंदगी और मौत वाला हिसाब-किताब हो गया था कि भाई अब अब नहीं घूमने आएँगे, दिल्ली में रहेंगे, बढ़िया छोला-वोला खा के ज जीवन। मेरा इंसिडेंट मैं दोबारा मोहित के साथ चला गया था। <laughs> तो मुझे ये समझ में आया कि वो बंदा उसका कंट्रीब्यूशन घूमने में इतना है कि वो मेरे को घुमाने ले गया बस, क्योंकि वो घूमने लायक आदमी तो नहीं है साथ में।
बस। अच्छा, अच्छा।
भाई एक चीज़ बताओ तुम अगर घूमने मैं मेरा है कि अ, मैं अगर कहीं रुका हूँ, तो मैं पहाड़ों पे जाते ही लेट नहीं जाऊँगा मैं।
हाँ। <chuckles> Travel करोगे।
मुझे लगता है कि ठीक है दो 2 मिनट आराम कर लिए फिर देखो यार वहाँ नदी बह रही, चलो वहाँ चल के आते हैं, चलो वहाँ चल के आते हैं।
हाँ, हाँ, हाँ।
इतना हरामी आदमी, इतना बेकार आदमी कि उसके साथ जाओ तो वो ये पहाड़ ही तो है, ये ही तो है, तो एक्साइटेड क्या होता भाई, वो गया लेट गया।
<laughs> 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 ये टिपिकल दिल्ली वाले, वैसे मैं भी उनमें से ही हूँ कि अब आ गए ना भाई, दारू घोलो, हुक्का बनाओ।
कभी नहीं जाऊंगा आपके साथ, लेकिन आपके साथ मैंने Travel किया, बढ़िया रहा वो तो।
<laughs> हाँ, हाँ, गुजरात में गांधी गांधीधाम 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 गए थे।
चलो हम प्रोजेक्ट के चक्कर में गए थे, गुजरात गांधीनगर गांधीधाम गए थे तो।
वो अलग टाइप का Travel था, उसमें एंड डेस्टिनेशन हमारी घूमना नहीं था, एंड डेस्टिनेशन हमारा शो था, पैसा था।
हाँ वो अलग टाइम, हाँ पैसा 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 पैसे के लिए हम लोग गए थे।
<laughs> अच्छा, तो कोई हुआ इंसिडेंट?
मुझे ऐसे एज सच मुझे तो अच्छा ही लगा है।
अच्छा।
मेरे साथ ये होता है कि आ,
अच्छा लगा। मतलब जैसे होता है ना कि आप किसी अ, ट्रैक पे गए हो, फट गई की बहस क्या गाइड ने हाथ छोड़ दिया।
फट जाने वाली, तो ये हुआ था अभी बीर गए थे, बीर मैं मेरी वाइफ को लेके गया था, वो जल्दी घूमती नहीं है, उनको चिल करना बहुत अच्छा लगता है, तो उनके साथ मैं गया और दो तीन दोस्त और वहाँ बन गए थे, और जिनमें एक लड़का एक लड़की की दोस्ती वहाँ हुई थी, उनकी दोस्ती गहरा रही थी।
हाँ। अच्छा, मानती नहीं होगी, घूमती नहीं होगी, हाँ। अच्छा। अच्छा। अच्छा।
और उन्होंने बोला, रात का टाइम था, उन्होंने बोला कि चलो यहाँ से एक जगह है जहाँ से बड़ा अच्छा नज़ारा दिखता है, बहुत सुंदर व्यू दिखता है, जुगनू निकलते हैं पेड़ों के बीच में, और अमावस की रात थी वो।
हाँ, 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 हाँ। अच्छा।
तो मैंने बोला ठीक है भाई, अभी सब लोग भी, क्योंकि न्यू ईयर का माहौल था, सब लोग पूरा भीड़ भरा हुआ था लोगों से।
<laughs> हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
और वो गधे साले पता नहीं कहाँ लेके जंगलों की तरफ चले गए हमें, और वो लिए जा रहे हो, हम दोनों भी एक दूसरे से बात कर रहे हैं कि अभी कहीं तो लाइट दिखेगी, कुछ तो नहीं।
अच्छा। <laughs>
और वो दोनों प्यार में एकदम पगे हुए एक दूसरे के साथ में अकेलापन ढूंढते हुए, और हम, मैं, मेरी वाइफ और एक लड़की और थी, हम लोग जा रहे हैं।
<laughs> अकेलापन ढूंढ रहे। हाँ।
हमें एहसास हुआ कि अब हम वापस भी नहीं जा सकते इतनी जल्दी।
<laughs>
और मैंने बड़ी कहानियां सुन रखी हैं कि भाई भालू आते हैं, शेर आते हैं, और चाहे ये सब अपनी जगह है, भूत अपनी उसका माहौल है कि हाँ बुरी आत्माएं जो है इसी टाइम जागती हैं, अमावस की रात है, बलि वली का भी सीन है।
<laughs> वो पीक पे है भाई।
मैं क्राइम शोज बहुत देखता हूँ, तो मेरा मेरा तुरंत एकदम इंस्टिंक्ट वही हो जाता है कि भाई यही है।
<laughs> हाँ।
और मेरे को अब जो वहाँ बेंच बैठी है, मुझे लग रहा है कोई बैठा हुआ है, मैंने बोला कि भाई कहाँ, वो अंधेरे में खो गए कहीं दोनों, और हम दोनों की फटी पड़ी है और एक लड़की है, और उसको कोई फक नहीं देना किसी को लेके, ये यार ठीक है मेरे को जहाँ छोड़ दोगे वहां हमके फिर जैसे तैसे करके।
<laughs>
तो वो टाइम था जब हमारी फटी थी बहुत ज्यादा।
<laughs> अच्छा, मतलब कुछ हुआ नहीं लेकिन <laughs>
कुछ वैसा नहीं हुआ, डर लगा बहुत ज्यादा। होता ये कि अब जब मैं कहीं जाता हूँ, मैं हॉस्टल्स में ही रुकता हूँ, मुझे बड़े आलीशान कमरे नहीं पसंद आएंगे।
हाँ। हाँ, हाँ।
लोगों को लगता होगा कि पैसा आने के बाद ऐसी बातें बोलते हैं, तो मैं बोल रहा हूँ ताकि आपको पता चले कि पैसा आ गया है।
हाँ। <laughs>
<laughs>
<laughs> हाँ, हाँ।
तो मुझे बहुत बड़े जो एक गया था वो होटल में, उसने बोला कि उसने पहचान लिया मुझे कि अरे आपके फैन, आपका मैंने स्वीट अपडेट कर दिया है।
हाँ। 5 स्टार। हाँ। हाँ। हाँ, हाँ, हाँ,
तो हम कहे ठीक है भाई, मेरे को साला नींद ही नहीं, इतना बड़े कमरे में मैं अकेले जो है, मुझे एक तो लाइट नहीं बंद होती उन लोगों की, समझ नहीं आता क्या है क्या चीज़ है।
कैसे बंद करूँगा?
तो मुझे हॉस्टल जो होते हैं जहां पर आप गए हो हॉस्टल?
मैं बहुत ही कम, बहुत पहले गया हूँ।
तो हॉस्टल एक कंसेप्ट है।
नहीं पता मेरे को इतना भी यार नहीं पता मेरे को।
<laughs> आप तो शुरू से ही पैसा था आपके पास ना, तो कंपनी वंपनी में काम बड़े अच्छे लेवल पे करते थे, तो ऐसा
इसकी एक दो ब्रांडेड हॉस्टल हाँ। <laughs> नहीं, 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 मैं कभी जॉब नहीं की है बट आप प्लीज़ आप आगे बढ़िए इस पे। <laughs> नहीं मेरे को मैं, मैं दूसरी टाइप का हूँ। जिस दोस्तों से आप कतराते हो ना कि इनके साथ घूमने नहीं जाना, इनके साथ कभी Travel, मैं वही हूँ कि होटल अच्छा जी है।
नहीं नहीं, ये सब औरतों वाले जो चोचले हैं, ये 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 लड़कियों के हैं, मैं बता रहा हूँ भाई।
<laughs> अरे
उनको चाहिए कि भाई मेरे को स्टाफ बढ़िया से बात करता हुआ रहे और स्माइल क्यों नहीं कर रहा था वो मेरे को जब मैं welcome करते हो।
पोलाइट।
ये सब कहानियां क्या है भाई? अ, मेरे को कर्टन वगैरह एकदम वो चाहिए। हम मुझे चाहिए एक बेड, एक बेड चाहिए मुझे, उसमें बहुत अच्छी नींद आती है, पता नहीं कैसे। शायद अंदर की गरीबी मेरी कभी नहीं दूर होगी। ये पैसे आ गए, सब चीज है, पर कहते हैं क्लास नहीं खरीद सकता।
क्लास नहीं खरीद सकते।
मैंने खरीद लिया, अपने स्कूल गया और जो क्लास सिक्स जिसमें पढ़ता था वो क्लासरूम मैंने खरीद लिया।
खरीद लिया।
तो ये भी बात गलत है कि क्लास, तो कहानी है।
वर्ड प्ले करके।
और क्लास क्या है, मतलब क्लास ये होता है कि बड़े कमरे में रहो, छोटे
फिर तो आप शो जब उठाते होंगे तो आप बल्क में पूरी वो उठाते होंगे ना कि एफएनबी वो टीबीएल मैं ही ले लूंगा, <laughs> आप मेरे को पूरी अमाउंट दे दो, Travel मैं देख लूंगा, ट्रेन से जाना है, होटल किसमें रुकना है।
मैं नहीं नहीं, अब देखिए आप जाओगे इंदौर में, नागपुर में, यहाँ तो हॉस्टल का कोई मतलब नहीं है।
<laughs> मल हाँ हाँ हाँ।
वहां प्रायोरिटी यही रहती कि भाई वेन्यू के पास जो है वो ले ले, पर वहां पहाड़ों पे, और अब तो पहचानने लग गए हैं लोग।
शो वो कमरा मिल जाए, हाँ। राइट।
तो मुझे ये धीरे धीरे समझ में आया कि जब मैं ऐसे मसूरी गया था एक हॉस्टल में, तो लोग आए, पहचान लिया मुझे, और मैंने बोला भाई पैसे वैसे मैं दे दूंगा आपके, और जो वहाँ का ओनर था।
कमरे का, हाँ।
फिर उसने देखा कि यार इसके इतने फॉलोअर्स हैं, तो मेरे पास आए, बोला कि आप रहो जितना मन करे, हाँ आप रहो जितना मन करे, हमने पंद्रह बारह हजार वालों को हमने दिया है फ्री में, आप खा भी लेना खाना, ठीक है, आप <laughs> खाना भी खा लेना जी, आप आपको हम लोग सबको दाल चावल, आपको अंडा करी खिलाएंगे।
<laughs> एक स्टोरी डाल देना। चिकन देंगे आपको, चिकन देंगे एकदम ताजा।
चिकन तो मैं खाता नहीं हूँ, नॉनवेज होता है, और मैं वीगन हूँ,
नया वर्ड सीखा है।
तो हाँ मैं भी पी लेता हूँ। तो, तो फिर अब ये हो रहा है कि मेरे को जो है फ्री में Travel मिल जा रहा है।
अच्छा फ्री में।
उस फ्री का कोई मतलब भी नहीं होता, क्योंकि सस्ता होता है बहुत।
बहुत ही माइन्यूट, बहुत अमाउंट कुछ भी नहीं है।
आ, किसी को भी घूमना है भाई, घूमना बहुत सस्ता होता है। आप बस आपने अपनी चर्बी जो है ना अपने अंदर की, कि मेरे को ऐसी व्यवस्था चाहिए वैसी व्यवस्था चाहिए, उसको इग्नोर कर दोगे आप हमेशा घूम सकते हो, कोई नहीं।
ये तो है। हाँ। वो खत्म करनी पड़े। हाँ हाँ।
पर हाँ पैसे थोड़े बहुत तो चाहिए।
ये अभी बोल रहे हैं, अभी इन्होंने थोड़ी देर पहले एक लाइन बोली थी कि खाना जरूरी है इसलिए काम करना जरूरी है।
वो सब मजाक के लिए था।
<laughs> थोड़ा
खाना भी सस्ता मिल जाता है। गोवा में और पहाड़ों में बहुत अंतर है खर्चे में।
हाँ।
अब गोवा में जाओ तो बहुत एक्सपेंसिव है।
पहाड़ों में तो हाँ, हाँ, पहाड़ों में तो आपको मतलब पचास रुपए में आप खाना खा सकते हो पेट भर के, वो भी ढाबे में एकदम तीन चार रोटी और दाल सब्जी।
बहुत आराम से, बहुत आराम। मैगी खरीद लो रात में, कच्ची मैगी खा लो, कोई दिक्कत नहीं भाई।
<laughs>
पेट खराब हो जाएगा अगले दिन, फिर खाना नहीं खा पाओगे, तुम्हारे लिए सही है।
बट वहां पे तो मतलब मजा भी आता है ना करने में, एकदम खुली हवा में आप जो करते हो उसका आनंद अलग है।
वहां की मैगी की बात ही अलग है, बहुत।
<laughs> ओह, हम तो कहाँ से शुरू करने वाले थे, हम पहाड़ों में पहुंच गए सीधा। <laughs> आपके साथ <laughs> स्टैंड अप की बात ही नहीं हुई है इससे पहले।
यही यही है मेरी ब्यूटी। हाँ पूछिए।
I think stand up से पहले जितना मुझे पता है, I think आप कार्टूनिस्ट थे शायद, ग्राफिक डिजाइनर या इलस्ट्रेटर थे।
हाँ मतलब उसको इलस हाँ इलस्ट्रेटर बोलते हैं, बट वो ले मैन भाषा में मैं समझाने के लिए इलेक्ट्रीशियन कई लोगों ने बोल दिया था, तो मुझे लगा कि कार्टूनिस्ट सबको समझ में आता कि वो है।
<laughs> ये तो <laughs>
सो हाँ, मैं मैंने फाइन आर्ट्स किया है बीएचयू से।
अच्छा, बीएचयू से पढ़े हुए हो आप?
हाँ जी, अरे पढ़ा लिखा आदमी।
<laughs> ये हर बंदा आगे यहाँ पे पढ़ा लिखा बोल देता है यार, ऐसा लग रहा होता है सबको। ये पता है, मुझे लगता है दुनिया में परसेप्शन है कि कॉमेडियंस पढ़े लिखे नहीं है, ये सिर्फ हम मजबूरी में कर रहे हैं इस
नहीं नहीं, इंजीनियर बोलते हैं सब, सब सबको लगता है तो इंजीनियर है।
<laughs> तो आप इंजीनियर को नहीं, हम इंजीनियर नहीं है, पढ़े लिखे हैं हम।
इंज हम पढ़े लिखे हैं, हम आर्टिस्ट हैं प्रॉपर।
<laughs>
हमने कंपटीशन क्रैक करके फिर बीएचयू में पढ़ाई करी चार साल।
अच्छा, कैसी थी बीएचयू की लाइफ? हॉस्टल में रहते थे?
उससे बढ़िया कुछ नहीं।
हॉस्टल में थे?
हॉस्टल में एक साल ही रहा हूँ अनफॉर्चुनेटली, चौथा साल।
अच्छा, पहले साल या चौथा? अच्छा अच्छा।
काश कि मैं पहले रहा होता। बहुत मुझे लगता है कि मैं अपनी जिंदगी में जो जो चीजें कर रहा हूँ और जितनी खुशी मुझे मिल रही है और उन सबको जो मेरे बीएचयू के चार साल थे, मैं वो बहुत ऊपर है उससे।
अच्छा। हाँ। अच्छा।
बहुत अच्छे दोस्त बने वहां पे, बहुत मजे किए।
अच्छा।
पढ़ाई तो इतनी सी हुई थी, मजा इतना किया हम लोगों ने।
तो हाँ, तीन साल घर पे मतलब डे स्कॉलर थे, अप एंड डाउन मारते होंगे, और चौथे साल हॉस्टल में रहने लग गए।
पढ़ाई भी करते रहे, ऐसी बात नहीं। हाँ हाँ हाँ।
तो हॉस्टल की लाइफ में कुछ हुआ आपके साथ ऐसा जिसमें आपको मजा आया? बट नॉर्मली मैंने देखा थर्ड ईयर के बाद तो मतलब प्लेसमेंट और बाहर ही रहते हैं उल्टा, ऐसा नहीं होता? आपने उल्टा किया था?
थर्ड ईयर के बाद नहीं नहीं, हमारा चार साल का कोर्स होता।
मतलब थर्ड ईयर के बाद तो इंटर्नशिप शुरू हो जाती है ना, सेवन सेमेस्टर में कहीं इंटर्नशिप कर।
नहीं, हमारा सेमेस्टर वाला नहीं था, हमारा साल में एक बार एग्जाम होता था सारी चीज़ों का।
अच्छा। अच्छा अच्छा।
अब शायद सेमेस्टर सिस्टम आ गए, पर हमारी जो पढ़ाई थी वो आर्ट की पढ़ाई थी, तो उसमें आर्ट जो है उसमें सेमेस्टर में बांटना उसको थोड़ा वो रहता है।
ठीक है। ठीक है।
तो दो तीन एग्जाम होते थे, चार पांच, और उसी में कट जाता था।
ठीक है।
तो बढ़िया रहा। मतलब उस क्या सवाल पूछना भूल के मैं।
अच्छा। नहीं नहीं, मैं वैसे कुछ ब- कि वहां पे कुछ बकचोदी हुई, लड़ाइयाँ हुई, कुटाइयाँ हुई, कुछ जो होता था कॉलेज वॉलेज में किससे?
नहीं, लड़ाई वड़ाई कुछ नहीं हुई। नहीं नहीं, ऐसा कुछ, मैं बहुत सीधा लड़का था, बहुत सीधा लड़का था।
अच्छा। अ- अ- अरे कुछ कंटेंट नहीं दे रहा है <laughs> कुछ ऐसा इंटरेस्टिंग बना, अच्छी कोई नहीं कोई नहीं, हाँ ठीक है।
लड़कियां आ जाती थी, बैठती थी। नहीं नहीं नहीं, देख,
अच्छा,
पहली बार बियर पर पी मैंने, हाँ, थूक दिया ना, मुझे नहीं आई, कड़वा लगता है अभी भी।
कॉलेज में फर्स्ट टाइम। अच्छा, क्या पसंद नहीं आई? हाँ, हल्की सी कड़वी तो होती है।
हाँ, पर मुझे पसंद ही नहीं है, तो मुझे बियर दारू कुछ पसंद ही नहीं है भाई, क्या है।
कुछ सब पी लिया आपने, विस्की विस्की बियर?
सब पी लिया, रम, जिन, विस्की, टकीला, खून, सब पी लिया।
<laughs> कुछ पसंद नहीं आया।
कुछ नहीं पसंद आया।
<laughs> नशा है, हाँ।
पहाड़ों वाली जो हिसाब किताब था वो पहले हिसाब <laughs> तो स्टार्टिंग में भी था, पर अभी एकदम मैं क्लीन आदमी, एकदम, हाँ एकदम क्लीन आदमी हूँ।
<laughs> अच्छा, एकदम सात्विक इंसान जीवन में कोई नशा नहीं है। अच्छा।
खाना एक चीज है जिसे मुझे कंट्रोल करना है, बाकी मुझे लगता है कोई नहीं।
अच्छा।
कभी कभी बहुत ज्यादा भाई, बहुत ज्यादा, बहुत Momos.
Momos से कितना प्यार है Momos? <laughs> अरे एकदम नशे नशे की बात होती ही मैं Momos ले आया एकदम औ मो
दिल्ली में जब B H U, B H U, Delhi से मैं बनारस पहुंचा, बनारस मेरे लिए बहुत कल्चरल शौक था, बड़ा शहर।
हाँ।
और नहीं नहीं मैं यूपी प्रतापगढ़ वहाँ से हूँ मैं, वहाँ से दिल्ली आया, वो सॉरी वहाँ से बनारस आया ना, बनारस आया, बनारस में देखा बहुत बड़ा लगा कि ये बहुत बड़ा चीज़ है।
आप दिल्ली से ही हो? अच्छा, फिर वहाँ से दिल्ली आए थे। अच्छा, फिर बना वहाँ से बनारस आए। हाँ, हाँ।
दिल्ली आया, दिल्ली देख के चकाचौंध।
हाँ।
दिल्ली में जो खाने में मुझे दो चीज़ जो मुझे टकराई, क्योंकि मैं वेजिटेरियन रहा हूँ शुरू से, एक सोया चाप जो जो हाँ जो जो वहाँ नहीं मिलता था बनारस में, और Momos जो मैंने खाया दिल्ली में, भाई एकदम
हाँ। हाँ। आहा! चिकन का कॉम्पिटिटर। हाँ, हाँ, हाँ। आय हाय हाय हाय! <laughs> बात बोली नहीं जा रही, एकदम मुँह पे पानी आ गया।
पानी पीना पड़ेगा। <laughs> तो Momos जो देखा मैंने, Momos मैं खाता था वेज पनीर, और घर पे कोई नॉन वेजिटेरियन मेरे रहा नहीं है।
<laughs> का आय हाय हाय! हाँ, हाँ। ठीक है।
माता जी मेरी खाती हैं Momos, सॉरी चिकन, पर वो उनको खाना पड़ता है बाहर रहे तब, क्योंकि घर में सब भजन वाले हिसाब किताब है।
हाँ। हाँ। वेज है। अच्छा, अच्छा, हाँ।
तो कभी मेरे अंदर वो मेंटल ब्लॉक रहा है नॉनवेज खाने को लेके।
अच्छा।
तो मैंने चिकन Momos खा लिया एक दिन, हाँ हिम्मत करके।
अच्छा! हाँ, हाँ, हाँ।
फिर मैं फेंक देता हूँ वेज Momos सामने आता है तो।
<laughs> क्या बात कर रहे हो?
तो चिकन में सिर्फ चिकन Momos खाता हूँ, बाकी वेजिटेरियन हूँ।
अच्छा ये अरे ये ये एगिटेरियन से नई नई टर्म निकाल रहे हो आप दुनिया की मैं एग खाता हूँ और चिकन नहीं खाता।
चिकन में चिकन Momos खा लेता हूँ,
<laughs> अच्छा इतना आपको वेज Momos से अब नफ़रत हो गई है।
वो है ही नहीं भाई, वो सब वो कुछ एग्जिस्ट नहीं करता।
<laughs>
जैसे वेज बिरयानी चीज़ें हैं वैसे वेज Momos भी है, वो सब फालतू की बातें हैं।
हाँ। <laughs> ऑक्सीमोरॉन।
हाँ वो बढ़िया जो है, वो बोल रहा है कि भाई कुछ लोगों ने बताया कि वो जो चिकन Momos होता है उसमें बहुत सारा कचरा मटेरियल, हम कहे कि ये क्रिएटिविटी देखो, कचरा अगर इतना टेस्टी लग रहा है, हैं तुम्हारे हिसाब से तुम क्या, हाँ अब असली असली का नहीं पता, मुझे टेस्टी लग रहा है, बस बात खत्म हो गई।
<laughs> हाँ, हाँ। <laughs> तो फिर अगर असली चिकन डाल दिया उसमें ताज़ा-ताज़ा। <laughs> कहाँ का कहाँ का बेस्ट Momos है?
इस मैंने जब बहुत घूमा तो मुझे शिलोंग के Momos जो उतने अच्छे नहीं लगे। मुझे नॉर्थ ईस्ट के Momos मैंने सुना था कि वहीं से आया है, पर उसमें ना मतलब बहुत ज़्यादा जब कुछ कुछ आने लग जाए तो उतना अच्छा नहीं लगता।
वहीं से हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा, I think वहाँ की चटनी ज़्यादा स्पाइसी होती है ज बहुत ज़्यादा होती है।
चटनी होती है, मेयोनीज वाला नहीं होता।
हाँ, हाँ, हाँ।
पर कलिम्पोंग करके ये ये मुझे लग रहा है कि नॉर्थ ईस्ट के आसपास ही है या अरुणाचल में है।
ये कहाँ पे है? अच्छा, अच्छा, अच्छा।
वहाँ के Momos बढ़िया थे।
Momos मतलब प्योर जो अच्छा।
Momos हाँ प्रॉपर Momos वहाँ Momos बढ़िया थे एकदम बना रहे थे मक्खी वक्खी बहुत ही बढ़िया Momos.
<laughs> जो वहाँ की मक्खियों ने उसको चखा है उसके बाद जो टेस्ट निकाला है।
बहुत बढ़िया। अगर मक्खी किसी चीज़ पे बैठ रही है वो टेस्टी है।
तो तो है, वो तो है। वो चांदनी चौक में है ना कि जो भाई उसकी खस्ता कचौड़ी और जलेबी में मक्खी बैठ के जो देती है फिर अपना आनंद।
वो वो तो फिर वहाँ के Momos बढ़िया।
दिल्ली में कौन से कहीं कहीं का वो आपका फेवरेट है?
दिल्ली में ना मैंने ऐसी कुछ बहुत फ़ेमस दुकान नहीं है।
दिल्ली में हाँ।
जैसे उत्तम नगर मेट्रो स्टेशन के नीचे एक लगाता था वो था वो जो है वही नॉर्थ ईस्ट का बंदा।
अच्छा। हाँ।
वहाँ से शुरुआत मैंने करी थी उस लेवल उस उतना बढ़िया Momos कहीं नहीं खाया मैंने।
क्या बात कर रहे हो?
हाँ और एक द्वारका सेक्टर दस के नीचे एक लगाता है तो उसकी वो अच्छी रहती है।
अच्छा।
और ये बहुत सिंपल वाले हैं बट वो चीज़ें तुमको किसी का टेस्ट लग जाए।
हाँ, हाँ, मतलब हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, मैं गया था चाप कहाँ की पसंद है? वेस्ट दिल्ली की?
यार आ,
मैं गया था मतलब मैं आपको बताऊँ मैं मेरा एक एडिटर था बहुत पहले शिवम नाम था उसका <clears throat> पता नहीं।
हम्म
तो उस वो मेरे को ना ऐसे ही बुलाता था कि सर आज आ जाओ यहाँ पे ना अपन फुल मतलब खाएँगे। उसका एजेंडा यही था तो मैं 3 बजे जाता था, पहले एक ऑमलेट वाले के ले जाएगा, उसके भाई भिन्न प्रकार के मतलब नाना प्रकार के वो 50 तरीके के ऑमलेट, फिर ऑमलेट एक तरीके का हम खा लेंगे। फिर आधे घंटे बाद एक जाएँ जाएँगे दुकान पे जिसपे वो चाप होती है, चिकन की ग्रेवी में वेज चाप डाली चाप वेज ही होती है सॉरी और फिर रुमाली रोटी के साथ वो खाएँगे, उसके बाद कहीं जाके शेक पिएँगे, फिर आइसक्रीम खाएँगे।
हम्म हम्म हम्म।
तो मेरा जो 3 से 10 का टाइम होता था वो इसमें चले जाता था।
कब की बात है ये?
ये हो गई 18-19 की बात है।
अच्छा।
मतलब वेस्ट दिल्ली जब भी मैं जाता था मेरा एजेंडा यही था। उसके अलावा मैं सिर्फ शो के लिए 1-2 बार गया हूँ, वो नहीं जाता।
हम्म हम्म।
तो आपकी कोई ऐसी दुकान है?
मेरी जब मैं नया नया दिल्ली आया था जब मैंने चाप एक्सप्लोर किया पहली बार तो मेरा था कि मैं एक दुकान थी और मुझे ढाबे का कल्चर दिल्ली में पता चला कि दिल्ली में ना ढाबे का कल्चर है कि आ, आपको फाइव स्टार रेस्टोरेंट में जाने की ज़रूरत नहीं या फाइन डाइनिंग में नहीं जाने की ज़रूरत है।
हाँ। हाँ, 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 हाँ। हाँ, हाँ।
ऐसे छोटे छोटे ढाबे खुले जो बड़ा अच्छा खाना बनाते हैं।
हाँ, हाँ, एकदम बढ़िया। हाँ।
बहुत बढ़िया खाना होता है। मैं एक चीज़ मैंने देखी है बहुत बड़े बड़े फाइव स्टार होटल्स में मुझे कभी भी वो टेस्ट नहीं मिला है जो मुझे मिल जाता है ऐसे रास्ते चलते गरीब की दुकान गरीब के पकवान।
हाँ। अरे!
सिंपल चीज़ है और गरीब खाने वाला कितना बढ़िया चीज़ है।
<laughs> अरे नहीं, आपको फैक्ट बताऊँ क्योंकि आप भी आप तो अब Travel कर रहे हो, आप कभी ना 5 स्टार होटल में ऑमलेट मँगवाओ सुबह, ठीक है?
हाँ।
आप उसको दुनिया जहान का बोल दो कि सर मिर्ची तेज़ कर देना, मसाला ऑमलेट बनाना है, चीज़ नहीं डालना और फ आप एक ती ढाबे वाले को नीचे चलेंगे, उसको बोलो एक मसाला ऑमलेट बना दे, कुछ नहीं बोलना आपको बस।
हम्म।
और दोनों का टेस्ट करके देख लो, भाई साहब इतना डिफरेंस होगा ना कि यार ये कैसे बना रहा है भैंस की आँख <laughs> कि, कि इसको बिना ब्रीफिंग के ये इतना तगड़ा बना रहा है, वो भैंस की आँख
वही वही चीज़ है वही चीज़ है। वो बनाते सोचते हैं कि एसी में तो पैसा लग ही रहा है डाल ले जाओ। ये सब चीज़ें हैं।
<laughs>
तो ये है।
कॉमेडी से शुरू करना था हमें, हम <laughs> पहुँच ही नहीं पा रहे कॉमेडी पे।
यही तो बात है।
<laughs> जैसे डैशिंग पर्सनैलिटी हमारे साथ आ गई, मैं दिमाग फोकस नहीं कर पा रहा हूँ।
सेल्फ लव खत्म ही नहीं हो पा रहा मैं।
ओके हाँ। कब शुरू किया आपने स्टैंड अप?
मैंने स्टैंड अप शुरू किया, मुझे लगता है 2016 में पहला ओपन माइक किया था।
अच्छा, और इससे पहले क्या करते थे?
इससे पहले तब भी जॉब ही करता था और तब जॉब कर रहा था, बच्चों के लिए बुक्स बनाता था मैं, जो कार्टून बुक्स होती हैं, ग्राफिक नॉवेल्स होती हैं, उसके लिए काम करता था।
अच्छा। अच्छा, cartoon books, right, right, right. हाँ।
उनकी जातक कथाएं, पंचतंत्र की कहानियाँ, ये सब रंगता था दिन भर। रंगता क्या था, वो इतना बड़ा शीट होता था, उसमें ड्राइंग कर रहा हूँ दिन भर।
हाँ। हाँ।
बहुत मेहनत का काम होता था।
हाँ। तो आपने तो ये सारी पढ़ी हुई होगी, नागराज, परमाणु, सुपर कमांडो।
भगवान बहुत अभी मैं कॉमिकॉन गया था, संजय गुप्ता सर जो हमारे वो हैं
हाँ, प्राण सर, संजय हाँ, हाँ, जिन्होंने सब डिजाइन किया। संजय गुप्ता सर वो हैं जिन्होंने ये सुपर कमांडो, ध्रुव, नागराज, परमाणु इन सब का आविष्कार किया। मतलब हाँ।
आविष्कार, जो अगर जो नाइन्टीज़ के बच्चे होंगे उनको पता होगा कि ये, और मेरे लिए वो बहुत बड़ा था
हाँ, उनको पता हो अगर ये करना। लेजेंडरी वो होता है ना वो, हाँ।
और मैं उनसे मिला, वो मुझसे मिले और वो मुझे जानते थे, मैं तो उनको मेरा बचपन के हीरो, तो बड़ा अच्छा लगा।
हाँ। हाँ।
खूब Comics वॉमिक्स वहाँ से उठा के, हाँ हाँ वो बहुत सारी चीज़ें।
<chuckles> मजा ही आ गया। <chuckles> कौन था फेवरेट सुपर हीरो कौन था?
डोगा डोगा पर नागराज ध्रुव मुझे कभी भी उतना मजेदार नहीं लगा।
डोगा? क्यों?
नागराज ध्रुव में मतलब डोबा डोगा की जो एक तो मनु इलस्ट्रेशन करते थे डोगा के, जो आर्टिस्ट थे उनके, मैं सारे इलस्ट्रेशन सबके देखता था कि कौन कर रहा है।
यार अच्छा, अच्छा, अच्छा।
वहीं से Comics की वजह से ही मैं आर्ट में एंट्री हुई मेरी।
अच्छा, अच्छा। इंटरेस्ट आया, अच्छा, हाँ।
और डोगा बहुत रियलिस्टिक कैरेक्टर, एंटी हीरो है वो, तो वो है मार देता था, फाड़ देता था किसी को भी।
हाँ, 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 रात को निकल रहा है।
नागराज ध्रुव तो निकाल रहे हैं नाग, और बहुत कॉम्प्लिकेटेड उनकी कहानी है। वो अनुपम सिन्हा उनकी कहानियां लिखते थे और बनाते थे, उनकी कहानियों में बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेशन था।
हाँ, लिखते बनाते थे, हाँ।
डोबा डोगा की सिम, सिंपल कहानी है।
तो डोगा की कहानी कोई और लिखते थे? <clears throat> अच्छा, अच्छा।
तरुण कुमार वाही, तरुण कुमार वाही ज्यादा लिखते थे उनकी कहानियां, और उनकी इलस्ट्रेशन करते थे मनु।
अच्छा। अच्छा।
बहुत फाड़ू, बहुत वो कैरेक्टर, मतलब उस पर तो फिल्म बनने वाली थी, अनुराग कश्यप बना रहे थे और वो बन सकती, मतलब उसमें कोई बजट वजट ज्यादा लगेगा नहीं, बस वो रात की शूटिंग गटर में रहता था वो, कुछ नहीं करना भाई, कुत्ते तो टहला, हाँ बस ये चीज है।
अनुराग कश्यप बना रहे थे। <laughs> रात की शूटिंग होनी है। <laughs> कुत्ते-वुत्ते टहलाने और क्या करना। कुत्तों से डर लगता था शायद डोगा को, ऐसा कुछ था।
नहीं नहीं भाई, कुत्ते उसके वो थे, साथी थे, तो वो रात में सीटी बजाता था, सारे कुत्ते उसके जासूस थे कि वो कुत्ते, मतलब आप तुम सोचो कितना रियलिस्टिक कैरेक्टर है कि एक आदमी है जो गटर में रहता है क्योंकि वो क्रिमिनल है, पुलिस भी उसको ढूंढ रही है, और वो क्रिमिनल इसलिए है कि वो क्रिमिनल को फाड़ देता है।
साथी साथी थे। कुत्ते आ जाते थे। हाँ, हाँ। नहीं, नहीं, मैं तो इस हाँ। हाँ, हाँ। फाड़ देता है, मार देता है।
वो उसका लाइन था कि डोगा समस्याओं को हल नहीं करता, जड़ से उखाड़ फेंकता है। तो उसका <laughs> उसका यही था कि वो ना, और जैसे वो आप सोचो मारने का उसका तरीका कैसे था, वो छोटे बच्चों के हिसाब से बहुत ग्राफिक चीजें हैं, पर किसी के नाक में बंदूक डाल के सर फाड़ दिया उसका, वो उसका तरीका था डोगा का।
<laughs> दिल्ली का ही था वो। <laughs> हाँ। <laughs> शिट, शिट।
तो मुझे वो कैरेक्टर लगा कि यार कितना जबरदस्त है, कितना रियलिस्टिक है कि वो दिन में जिम विम पे काम करता था और रात में निकल जाता था, डोगा बन के फाड़ देता था सबको।
हाँ। हाँ।
बहुत सही मतलब
<chuckles> और ये सोचो 90s 2000 में वो सब ए- मतलब इ- इल- इवॉल्व हो चुके थे वो लोग ना, मतलब जो डिज़ाइनर या जो भी जिन्होंने बनाई है वो Comics वाले।
मैंने संजय सर को चिट्ठी लिखी थी कि सर मैं एक दिन आपके पास आऊँगा, संजय गुप्ता सर को, कि मैं आपके पास आऊँगा, मुझे आपके साथ राज Comics में काम करना है।
अच्छा। क्या बात है। काम करना है।
मैंने चिट्ठी लिख के भेज दी, 2-3 अपने कार्टून भी भेज दिए थे कि ये देखो मेरा अभी आर्ट ऐसा है, इतना झाटू।
<laughs> <laughs> तब तो
<laughs>
<laughs> अ वो गर्मियों की छुट्टियों में 2 रु- वो मैं मुझे याद है मैं ना 40 रुपए देता था कॉमिक वाले को कि 40 रुपए महीने के तेरे हो गए।
तो वो चीज़ उनसे मिल हाँ।
अब मैं हर दिन आऊँगा, एक कॉमिक लेके जाऊँगा फिर उसको पढ़ के अगले दिन अ
अच्छा। हाँ, वही, वही मेरा भी नाना-नानी मा- मामा-मामी घर मैं इज़िली जाता ही था। मेरे को Comics Comics मिलेगी वहाँ पढ़ने के।
<chuckles>
वही और वो ना वो दु- दुकान वाले थे, वो साला चेंज भी नहीं करते थे। वो वही Comics का लॉट हर साल हम पढ़ रहे हैं।
हर साल लगते थे। एक आ जाएगी कोई साल की जो वो होती है ना।
कि वही किरीगा का कहर पढ़ रहे हैं, वही जो है ठंडी आग, वही सब पढ़ रहे हैं।
<chuckles> आपको कभी ये नहीं लगा मैं जब भी ये Comics पढ़ता था और जब क्योंकि अब मार्वल देखता हूँ, सारी वन टू वन मैपिंग नहीं है। जैसे Captain America, Super Commando Dhruv, Batman, डोगा, है ना?
हाँ, देखिए अ, वो सब तो क्योंकि उस टाइम मैं इसको जैसा बहुत लोग एकदम वो करने लगते हैं, क्या बोलते हैं कि एकदम उसको गालियाँ देने लगते हैं कि भाई उसका कॉपी कर लिया सीधे।
ना नहीं, नहीं कॉपी नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूँ कि सोचो इंडियनाइज़ कितना तगड़ा है कि मतलब और मार्वल यार 1 बिलियन की मूवी बना रहा है।
हाँ। हाँ, एडॉप्टेशन है।
मैं सोच रहा हूँ कि हमारे में कितना पोटेंशियल है, ये तो इंडियनाइज़ है ना। मतलब परमाणु कभी अ अ, आयरन मैन नहीं हो सकता ना, बट परमाणु का पोटेंशियल बहुत ज़्यादा था।
हाँ। हाँ, हाँ, वो तो वो मतलब कहानी ये कि आपने देखो ना कि एक होता है नकल। र- हाँ।
अ, नकल-वकल छोड़ो, मैं तो बिल्कुल उसमें हूँ कि कितना मतलब यार क्योंकि उ- ये तो अब जाके फेमस हुई है भाई, ये तो अब जाके फेमस हुई है।
अब जाके पता चला। हाँ।
उस टाइम पे तो इनको कोई मुझे नहीं पता कोई पूछ भी रहा था वहाँ पे या नहीं पूछा था जो भी, हमें तो पता ही नहीं होगा।
हम लोगों को तो पता भी नहीं था हम लोगों को तो पता भी नहीं था कि ये क्या है।
तो तब की कहानियाँ मैं तो जब पढ़ता हूँ अभी भी कभी-कभी मिल जाती है अगर ट्रेन व्रेन में वो रेलवे स्टेशन पे मिल जाती है, मैं यार ये तो अरे!
मैंने मेरे पास घर में पड़ी हुई है, मैं पढ़ता रहता हूँ मैं।
<chuckles> कह दो
मेरे पास ग्राफिक नॉवेल्स मैं डाउनलोड करके रखता हूँ, पढ़ता रहता हूँ।
अच्छा।
मुझे ब- और मुझे हॉरर Comics पढ़ने में बहुत मज़ा आता है, सस्ती कहानियाँ एकदम जो है और मैं क्राइम शोज़ मैं बहुत देखता हूँ, तो वो सब सीन है मेरा।
तभी, तभी गंदे-गंदे <chuckles> बिल्कुल पर्सनैलिटी है ये पॉडकास्ट की मजबूरियाँ हो रही है मेरी जो मुझे ये सब कहानियाँ बातें करनी पड़ रही है।
<laughs> <laughs> कर- करो कॉमेडी के बारे में बात करते हैं कॉमेडी के बारे में बात करते हैं।
<laughs> नहीं, नहीं तो अच्छा वहाँ से आप ग्राफिक्स पे अ, इससे पहले जॉब कर रहे थे और ये सारी म- वो बना रहे थे बच्चों के लिए पंचतंत्र और फिर कॉमेडी कैसे आई?
हुँ। हुँ। कॉमेडी मैंने देखा अ, मैं ना उस टाइम बहुत वो था, बहुत पशोपेश में था।
अच्छा।
मैं जहाँ पे जॉब करता था, वहाँ पर मैं क्यों हमारा दिन भर ड्राइंग का काम होता था।
हाँ। हाँ।
मैं अ, यूट्यूब पे गुफ्तगू, उससे बढ़िया पॉडकास्ट मैंने नहीं देखा।
कौन सा था ये किस?
गुफ्तगू राज्यसभा टीवी पे गुफ्तगू करके एक शो आता था, जिसमें इरफान जो एंकर थे उनके, वो बहुत अच्छे सवाल पूछते थे और वो थिएटर के ऐसे ऐसे लोगों को लेके आते थे जो बहुत अंडररेटेड हैं।
अच्छा अच्छा। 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 समझ गया, हाँ।
मतलब सदाशिव अमरापुरकर जो है आ गए, या जो है और भी बहुत सारे रघुवीर यादव आ गए, आर्टिस्ट आर्टिस्ट को वो लेके आते थे।
हाँ हाँ। आर्टिस्ट है, आर्टिस्ट एकदम। हाँ हाँ।
उन लोगों ने एक ही सबने बात बोली कि आर्ट जो है ना, हमने थिएटर देखा एक दिन, हमारी ज़िंदगी बदल गई।
हाँ। हाँ।
और मेरे दिमाग में हमेशा सही था कि मैं कोई ना कोई परफॉर्मर हूँ, मैं मैं ये ना ये तो चलो जॉब कर रहा हूँ मैं, पर ये मैं ज़िंदगी भर नहीं कर पाऊंगा, मुझे कुछ और करना पड़ेगा।
अच्छा। हाँ। अच्छा अच्छा, हाँ।
पर उसमें था तो कभी लगा कि रेडियो के लिए मैं काम कर लूँगा, आरजे बन जाऊँ।
आरजे बन जाता हूँ। हाँ।
मैं ऑफिस गया, विविध भारती के ऑफिस भी गया था, मैंने फॉर्म वॉर्म, उन्होंने बोला फॉर्म भर दो, अगला जब होगा हम आपको बुला लेंगे।
अच्छा। हाँ, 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 हाँ।
मैंने बोला अगला कब होगा उसका ऑडिशन?
हाँ।
बोला जब होगा बुलाएंगे। हम कह अरे लास्ट वाला कब हुआ था? <laughs> मैंने बोला लास्ट कब हुआ था? बोले लास्ट तो तीन साल पहले हुआ था। हम कहे ये फाड़ दो इसको, आप खुद ही फाड़ोगे मैं फाड़ूं? मैं वहां से चला आया। मैंने थिएटर का सोचा, मंडी हाउस के भी चक्कर लगाए, तो मुझे पर मुझे पता चला थिएटर में तो कुछ बहुत स्ट्रगल है और वो कन्विक्शन होना चाहिए और वो तपस्या है, वो वो आपको सब छोड़ना पड़ेगा।
वो एक तपस्या है, वो तपस्या है।
मुझे घर पालना है, मेरी माँ राह तक रही है वहां पर कि बेटा आएगा रोटी आटा लाएगा तो मैं रोटी बनाऊंगी, एक खाऊंगी, दो उसको खिलाऊंगी, तो वो भी देखना था मुझे।
<laughs> पनीर बनाऊंगी।
फिर मैंने देखा Stand Up Comedy.
बीच का जुगाड़।
हाँ मतलब चलते चलते ये सब चीजें मैंने Stand Up Comedy देखी, जाकिर भाई को देखा, लगा ये लड़का हमारे बीच का एक लड़का जो है और ऐसी बातें कर रहे हैं जैसे हम लोग करते हैं, बकचोदी, थोड़ी गाली भी दे दी थोड़ा, और वही बातें।
हाँ। When I, Delhi girl. हाँ, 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 हाँ।
कॉमेडी का मतलब तो पहले ये था ना कि नाना पाटेकर की आवाज़ निकाल दो, मिथुन की आवाज़ निकाल दो, अब वो तो नहीं आता।
कि मिमिक्री निकाल दे, हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। <laughs>
क्या आता है? ये आता है।
हाँ।
हमको वो लगा कि ये आता है, तो उनसे मैसेज किया कि आपका बहुत बढ़िया लगा, और बोला यार thank you so much भाई, शो में आ जाओ।
हाँ। हाँ, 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 हाँ।
Comedian से पहली बार बात करो तो यही बोलता है शो में आ जाओ।
<laughs> कि देखो फैन बने, साला कॉमेडी बने, Comedian बने ना बने, एक ऑडियंस जरूर बन जाए।
हाँ <laughs> हाँ एग्जैक्टली।
पाँच सौ रुपए तो चाहिए तो इससे।
जाकिर भाई भी उन्होंने फिर मैंने बोला आपने जो किया वो बहुत अच्छा लगा मुझे, काश मैं भी जो है, मैं भी कॉलेज के टाइम ये सब करता था, कॉलेज के टाइम करता था मिमिक्री वगैरह।
अच्छा। हाँ। हाँ।
तो बोला अभी भी करो। हम कि क्या कि ओपन माइक होता है।
हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
फिर मुझे लगा ये ओपन माइक क्या होता है, मेरा दिमाग उस दिन से पलट गया, मुझे लगा कि ये करना है।
अच्छा।
फिर मैंने स्टैंड अप भर भर के देखे, फिर हाँ अमित सर को देखा, और उस टाइम तो बहुत सारे लोग थे, आपका भी था उस टाइम, अरे आप तो बहुत पुराने हो, आपका भी देखा जब वो एनडीटीवी वाला था, हाँ आपका देखा।
यूट्यूब पे? अच्छा। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। <laughs> हाँ। Funny साइड ऑफ, हाँ, हाँ, हाँ।
और आप तो वायरल सबसे पहले वाले हो, जब Stand Up Comedy का कुछ था ही नहीं, आप लोगों को पता है ये चीज कि ये जो है Appurv Gupta सर सर हैं ये।
कोई नहीं <laughs> अरे हो चुकी है, हो चुकी है बातें, हो चुकी है।
<laughs> ठीक है, तो सबसे पहली जो वायरल इंडिया में वीडियो रही वो इनकी रही, और वो तब Stand Up Comedy जैसे चीज हो, वो कैसे आया था, वो कहाँ से आपने उठा के किया था?
तो मैं रिवाल्डो के लिए ओपन करता था, आप जाहिद सबको ही पता ही है रिवाल्डो को मैं वेट कर रहा हूँ कब वो आएंगे हमारे शो में।
हाँ। हाँ।
तो रिवाल्डो के लिए ओपन करता था।
हाँ।
रिवाल्डो के शो ना वो ऐसे किसी कभी कभी प्लान कर लेते थे कि दो दिन में छह शो, कॉलेज शो ऐसे वो लपेट लेते थे, मतलब तीन शो एक दिन में खींच रहे हैं।
हाँ। हाँ। अच्छा।
तो एक दिन हमने किया, दिन में किया हमने M A I T, Maharaja Agrasen institute of technology है रोहिणी में। <clears throat> फिर वहां से कट्टू गए हम शाम को लखनऊ में शो करने, I E T institute of engineering and technology शायद।
हम्म। hmm.
और अगले दिन था हमारा चंडीगढ़ में पैक इंजीनियरिंग, पंजाब इंजीनियरिंग कॉलेज।
हम्म। हम्म।
तो वो वीडियो मैंने ना क्रिस रॉक का बहुत पहले एक वीडियो देखा था जिसमें वो ना पूरा स्पेशल डालते हैं तीन शो रिकॉर्ड करके, मतलब एक सैन फ्रांसिस्को में, एक एलए में, ऐसे करके।
हम्म, हम्म।
तो मेरे माइंड में था, मैंने कहा ऐसा वीडियो <laughs> बनाना है। अब हमारे पास जो भी लो प्रोडक्शन में तीन शो रिकॉर्ड किए मैंने और उसमें से वो वीडियो तीनों की मिला के डाल दी और समहाउ वो चल गई, मतलब वो यूट्यूब पे, हाँ वो व्हाट्सएप पे काफी वायरल हो गई।
बहुत, बहुत। हम्म।
तो वो तुक्के में निकाली थी और मुझे लगता है वो होता ही है, the moment you expect least you get the best. मतलब जब आपको भी नहीं पता होता ना, जैसे आपको Kal Ki Chinta Nahi Karta, तो आपको कभी वो आया भी नहीं होगा कि यार ये ऑडियो में बहस क्या कितना वायरल हो जाएगा वीडियो के बाद वो भी।
हाँ, वो तो
तो वो है, मुझे लगता है कि जब आप जीरो एक्सपेक्टेशन के साथ कुछ करते हो ना, और और टू बी ऑनेस्ट यार अपना काम मतलब वो है, जैसे अब आप भी जो भी कर रहे हो, जैसे अभी आपकी चाहे उसकी भी बात करेंगे जो अब आप स्मॉल व्लॉग Mini Vlog बनाते हो, आप कभी इंटेंट वायरल होने के लिए नहीं गए थे।
ये प्लान करके नहीं होता कभी भी। हम्म, व्लॉग, हाँ।
मुझे पसंद है मैं कर रहा हूँ। अब मुझे पॉडकास्ट अब मजा आता है कि भाई एक घंटा किसी से बात करते हैं, जो क्योंकि वैसे कभी भी कॉमेडियंस का लाइफस्टाइल इतना टफ है और इतना बिजी है कि चाहे तो हम साले दो दो साल तक ना मिले।
हम्म।
ये तो अब जाके दिल्ली में थोड़ा सीन ऐसा बन गया कि पार्टी शुरू हो गई है, बर्थडे शुरू हो गए हैं, तो शायद एक आध घंटा मिलना हो रहा है। वरना अगर आप देखो दो साल पहले तक Comedian सिर्फ ओपन माइक में मिल रहे थे, उससे पहले ऑफलाइन तो कुछ बात हो ही नहीं रही थी ना कि जैसे आप मोहित से मिल रहे हो <laughs> वो भी आपकी मजबूरी है जैसा कि आपने बताया।
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, सही बात है।
बट वैसे एक जगह पे दस Comedian या बीस Comedian मिल ही नहीं रहे थे। तो मुझे लगा कि यार करते हैं ना, क्या बुराई है इसी बहाने, क्योंकि अब नहीं करेंगे, हम नहीं करेंगे तो कौन करेगा, मतलब किसी को तो करना पड़ेगा।
हाँ। एज ए इंडस्ट्री भी कॉमेडी इंडस्ट्री बहुत ग्रो हुई है।
और बेटर हो रही है, मतलब आई I feel कि अब वो वो आ रहा है आपस में ना भाईचारा टाइप जो पहले नहीं था। मतलब पहले मतलब ऐसा था मिलते भी नहीं थे, मतलब पहले क्या था ना, क्योंकि बहुत छोटी इंडस्ट्री थी तो दस ही Comedian थे, तो वो तो आपस में ही मतलब जानते ही हैं और वही ओपन माइक हो रहा है, एक ही ओपन माइक होना है, वहीं दस मिलने वाले हैं, तो वो इंडस्ट्री बड़ी छोटी है ना।
पहले नहीं था, मिलते नहीं थे एक दूसरे से। हम्म। तो बड़े लोग ब- ब- मतलब काफ़ी बढ़ भी चुके हैं लोग और वो सब चीज़।
हाँ, अब सौ लोग तो वो है जो ढंग से इससे कमा रहे हैं और हजार लोग ऐसे हैं जो वेट कर रहे हैं कि कब हम इससे कमाएंगे, तो इंडस्ट्री वैसे ग्रो कर रही है ना। खैर हम अमित टंडन और मेरे उस पे थे। हाँ।
हाँ तो फिर वो सब मैंने देखा वीडियोस और अ, मुझे ये करना है।
हाँ। अच्छा।
करके मैं फिर मैं भी थोड़ा सा वो हो गया कंफर्ट जोन में।
अच्छा।
बीतता गया टाइम बीतता गया। और ऐसे करके चार पाँच महीने हो गए फिर
आप परफॉर्म कर रहे हो ओपन माइक में जाना कर अच्छा सिर्फ देख रहे हो।
नहीं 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 शुरू किया। देख रहा हूँ मैं कि करूँगा एक दिन करूँगा एक दिन फिर ऐसे करूँगा एक दिन।
<laughs> हाँ।
बैठता था देखता था ए, मतलब वो फील करता था कि अमित टंडन सर स्टेज पे जा रहे हैं और तालियाँ बजा रही कि ऐसा क्या कभी होगा?
हाँ।
क्या मैं उस जगह पे पाता हूँ अपने आप को? और वो जो फीलिंग है वो जो चीज़ है जब आप कहीं फंसे हुए हो और जब आपको एक सर्वाइवल करने का रास्ता मिलता है वो बहुत अच्छी होती है वो पार्ट बहुत सुंदर होता है वो अब नहीं फील कर सकते हम कभी भी क्योंकि अब तो सक्सेसफुल हो गए।
हाँ। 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 बहुत ही अच्छी फिर हाँ, हाँ। <laughs> नहीं, नहीं सही बात है, वो सही बात है, सही बात है। हाँ।
तो वो जो चीज़ है ना कि मैं ये करूँगा एक सपना आँखों में चमक जो होती है वो चीज़ जो है उस टाइम थी।
हाँ, हाँ। हाँ। पहाड़ी पे वो चढ़ना है, आप देखे जा रहे हो कि सब चढ़े जा रहे हैं और मैं चढ़ूंगा और वहां से जो व्यू होगा वो है।
हाँ चढ़े जा रहे व्यू होगा वो वो चीज़।
हाँ, हाँ।
तो आ, वो रोमांच तो और किसी चीज़ में नहीं है। फिर मेरे दोस्त है समीर द्विवेदी जो बी एच यू का ही दोस्त है और उससे मेरी बॉन्डिंग वो बहुत सीरियस गंभीर व्यक्ति है पर वो बकचोदी मेरे साथ करता है फुल।
हाँ। अच्छा। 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 अच्छा, हाँ।
और हम दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं तो वो मुझे जिम कैरी बोलता था कि कॉलेज के टाइम से कि तो भाई बकचोद आदमी तो है।
अच्छा। हाँ।
तो उसने बोला कि मैं बैठा था बोला कि भाई बकचोदी ही तुम्हारा एक फोर्टे है और वही तुम जॉब में तुम्हारा मन वैसे भी नहीं लगता वही करना तुम्हारे लिए ठीक होगा।
हाँ, हाँ, हाँ। फोटे है। हाँ। <laughs> हाँ, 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 हाँ।
उसको थोड़ा मैंने सीरियसली ले लिया कि भाई ये कह रहा है तो होगा बात।
हाँ, क्योंकि ये जानता है मेरे को।
और कुछ हाँ और भी जब कॉलेज में या दोस्तों के बीच जब कुछ तुम्हारे अंदर एक जो भी है, लगता है ना कि Funny आदमी है।
हाँ। हाँ।
Funny आदमी हो या ना हो लेकिन आप तुम्हारे अंदर पंच आ रहा हो ना जब तक नहीं निकलता ऐसा लगता है कि भाई गैस बन जाएगी।
हाँ।
तो ये मैं बोल दूँ फिर लोग हंसे ना हंसे।
<laughs> हाँ, ये मेरा जोक था, मुझे निकालना था।
हाँ ये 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 मुझे बोलना है और जब वो लोग हंस देते हैं उस पर तो वो जो फील होता है कि यार देखा।
हाँ। <laughs> देखा, मैं बोला ही था, मैं तो लगा ही था Funny है मैच।
तो वो चीज़ जो है ना वो थी मेरे अंदर कि यार मैं हंसा देता था लोगों को।
हाँ, हाँ, अच्छा। हाँ, हाँ, हाँ।
फिर मैंने शुरू किया पहला मुझे मनीष त्यागी जी ने मुझे दिया और उन्होंने बोला कि आ जाओ भाई ओपन माइक में मौका सबमरीन कैफ़े करके वेस्ट दिल्ली में।
हाँ। ओपन माइक में। अच्छा, हाँ। अच्छा, अरे भैया कहाँ से स्टार्ट हुई है।
हाँ तो वही तो उन्होंने बोला कि भाई
<laughs>
पाँच मिनट का आपको स्पॉट देता हूँ। मैंने बोला मेरे पास सात मिनट है।
हाँ।
मैंने तब तक लिख लिया था मटेरियल।
<laughs> अच्छा।
बोले नहीं पाँच मिनट तुम पहले कर लो।
<laughs>
बुलाया उन्होंने तो मुझे रजत चौहान मिले वहाँ पहली बार, और वो पहला कॉमिक है जिनका नंबर मैंने अपनी जेब में डाला।
हाँ।
रजत ओपन माइक मैंने मेरे अभी भी है।
<laughs> अच्छा, अच्छा।
हाँ
<laughs> रजत भी तब ओपन माइक कर रहा था।
फिर दो, हाँ हाँ, तो फिर जो है जब मैंने स्टेज पे गया तो यही है कि पैंट में मूतना रह गया था बस।
अच्छा, ठीक है। हाँ। <laughs> कहाँ कहाँ पट्टी में कर रहा है?
हाँ कि, कि जो है कि भाई ये ना हंस क्यों नहीं रहे यार, मैं इतना Funny आदमी हूँ।
<laughs> वीडियो में तो सब हंसते रहते हैं इनके साले।
हाँ सब इनके हंसते रहते हैं, मतलब ये पेड तो नहीं है लोग, ठीक है। <laughs> तो फिर मुझे समझ में, फिर मैंने दो तीन दिन और पूरा सोचा कि क्या मैं सही कदम कर रहा हूँ।
<laughs>
फिर टाइम लगा थोड़ा सा। फिर दूसरा ओपन माइक था जो शिमित माथुर ने कोई क्यूरेट करवाया था।
द लेजेंडरी शिमित माथुर, इनका नाम आपने आशीष के वीडियो में भी सुना होगा।
हाँ शिमित माथुर बड़े डार्क Comedian हैं और उनका ओपन माइक था, उनसे भी बात हुई, फिर बोला कि आ जाना।
हाँ, अब फोटो लगाएंगे इनकी। <laughs> हाँ,
और उस टाइम फिर मैं ना जिन जिन लोगों को देखा था एनडीटीवी उसमें, उनको मैं सामने देख रहा हूँ कि ये जी, Jeeveshu तो सामने खड़े हैं यार, Jeeveshu सर, अरे Sumit Anand, oh my God.
हाँ। जिंदा है। हाँ।
और किसी के बारे में बात हो रही थी जो आने वाले हैं।
कोई बड़ा आदमी, ए से नाम शुरू हो रहा था उसका? नहीं?
नहीं नहीं आप नहीं थे, आपको वो लोग नहीं अफोर्ड कर पा रहे थे उस टाइम, मुझे ये पता है।
आए आए, डैम it.
तो शायद महीप सिंह के बारे में बातें हो रही थी, वो भी आने वाले हैं, तो फिर मैं तो खैर वो तो दिन बीत गया उसके पर मैं करता रहा, कॉमेडी करता रहा, दिन में जॉब करता रहा, कॉमेडी करता रहा।
<laughs> अच्छा, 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 हाँ। अच्छा। ठीक है, ठीक है। ये 16-17 की बातें चल रही है।
और हाँ जी हाँ जी, तेरह चौदह पंद्रह, हाँ सोलह सत्रह की बातें हैं, हाँ हाँ।
अच्छा, ठीक है। ठीक है, ठीक है।
फिर वही है कि छः महीने बाद मेरा पहला किल हुआ और उस दिन मुझे लगा कि यार ये जो चीज़ है ना, ये नशा, ये जो लाफ्टर, जो रिफ्लेक्शन है और जो एनर्जी ऑडियंस की इंसान को मिल जाती है आर्टिस्ट को, वो चाहिए मुझे।
अच्छा। हाँ, ये नशा। अरे वो हाँ, जो पहला एक्सपीरियंस होता है ना, वो मतलब मे-, अ-, अभी भी वो मेरे दिमाग में आ जाता है वो।
वो कितना बड़ा शो कर लो, कुछ भी कर लो, वो बेबी स्टेप जो है ना, उसकी कोई कीमत ही नहीं है।
हाँ। हाँ।
वो जो फीलिंग थी, वो मेरे को लगा कि पार्टी दे दूं सबको, पर पैसे नहीं थे।
हाँ। <laughs> अगेन मुद्दा देखो आता तो पैसों पे ही है।
हाँ, अब तो
अच्छा, अच्छा, तो फिर आपने मतलब कंटिन्यूअसली शुरू कर दिया, मतलब तब फिर सीरियस हुए कि हाँ यार अब इसमें
रेगुलर रहा। फिर उसके बाद फिर मैं करता रहा, जब भी मौका मिला।
करते रहे। अच्छा।
फिर तो सबके साथ बातचीत भी शुरू हुई और लोगों ने काम देखा और खुद को भी पता चल जाता है कि you are doing good, ठीक कर रहे हो, लोग हंस रहे हैं,
अच्छा। अच्छा। यस, यस, यस। इसमें वैसे वैलिडेशन किसी का चाहिए ही नहीं ना, इसमें बस ऑडियंस बोल रही है तो भाई Funny हो, नहीं हो तो Funny हो, खत्म कहानी है।
जनता जनता हंस रही है, Funny.
हाँ,
ये जो बहुत सारे लोग पूछते हैं कि क्या करें, देखो बस स्टेज पे जाओ, अगर ऑडियंस को अच्छा लग रहा है तो आर्टिस्ट, कोई भी दूसरा आर्टिस्ट बोल रहा है कि ये अच्छा ये बुरा है, वो छोड़ दो।
हाँ। <laughs> सही बात है, हाँ।
जनता हमें तो गलत मत बोलो किसी की कम्युनिटी और वो सब चीज़ों के बारे में।
हाँ, हाँ, हाँ। राइट, राइट, राइट।
जस्ट कुछ चीज़ों का ध्यान रखना ज़रूरी है।
हाँ, फिर आपने पहला वीडियो डाल दिया जो एक आई थिंक उस पे भी एक बहुत ही अच्छी जापानीज पॉर्न करके शायद एक आपने आपके मैं मैं इसलिए गया, मैं कल गया कि वो हो सकता है वीडियो अनलिस्ट है या उसमें अरे वो लाइव है वो अभी।
अरे यार! नहीं नहीं, वो वो लाइव है, पड़ी हुई बेशर्मी के साथ झंडा लहरा रही है।
Full
जापान वर्सेस इंडिया, वो मेरा पहला वीडियो जो वायरल था।
viral video for no reason.
और वो हाँ वायरल वीडियो ऐसा वायरल था कि लोगों ने बातचीत करनी शुरू की कि वायरल होना है लेकिन Ravi Gupta जैसा नहीं।
<laughs>
<laughs>
ऐसा वायरल नहीं होना।
हाँ मतलब मैंने एक पहला एक वाहिद मैं इंसान रहा हूँ जिसने वायरल होने के बाद एक मिसाल कायम करी, क्योंकि वो वीडियो चली बहुत ज़्यादा। मतलब
कीवर्ड उसमें सब थे, जापान, इंडिया, पॉर्न।
सब सेक्सुअल चीज़ें, बातें हो रही हैं। और मुझे भी उस टाइम यही लगता था कि भाई क्यों नहीं बात कर सकते हम इस बारे में। मुझे उसमें भी कुछ जोक्स तो बहुत Funny लगते हैं अभी भी।
हाँ, हाँ।
लैपटॉप वाला जोक Funny लगता है मुझे अभी भी।
<laughs>
बट वो मैं नहीं था, वो मेरी पर्सनैलिटी नहीं थी।
राइट।
और
वो आई थिंक वो वाला मोमेंट होता है ना for the sake of going viral शायद कि मतलब ये चलता होगा इससे वायरल हो जाते हैं, वो अंदर से नहीं होगा, पता नहीं वो-
अंदर से नहीं होगा, उससे कन्वर्जन नहीं हुआ क्योंकि उसमें सेक्स बड़ा बड़ा लिखा था। तो उसकी वजह से वो क्या है कि रात में उसके व्यूज़ बढ़ जाते थे बहुत बहुत ज़्यादा।
<laughs>
और ना उसमें कमेंट बस ऐसे ही आते थे कि क्या है, मज़ा आ गया भाई, ये कौन है ये, मतलब कोई ढंग का कुछ नहीं था।
खत्म। <laughs> चित्र का है इसमें।
इतना फटने, हाँ इतना फटने के बाद भी कोई टिकट नहीं बिक रहा, कुछ भी नहीं।
अच्छा।
तो था कि भाई ये करना पड़ेगा कुछ और।
और ये आई थिंक सत्रह अट्ठारह की बात है जितना मुझे लग रहा है, है ना? लेकिन उसके बाद तीन साल आप on and off, on and off, on and off चल रहे थे शायद।
मैंने लगभग छः आठ महीने तक मैंने कॉमेडी एकदम छोड़ ही दिया था। कोविड आया तो वैसे ही छूट गया, पर ऐसे अंदर से भी ना, क्योंकि मैं थोड़ा सा डीमोरलाइज हो गया था।
अच्छा। हाँ। कि कुछ तो गलत कर रहा हूँ यार, क्या हो रहा है यार, दुनिया
गलत क्या कर रहा हूँ, मुझे लग रहा था कि यार नहीं चल हो पाएगा मेरा शायद कॉमेडी में ना, मतलब आ, मैं इतनी मेहनत करता हूँ, मुझे समझ नहीं आ रहा था, समझ नहीं आ रहा था कि यार मैं Funny हूँ, मुझे ऐसा लोग, मुझे स्पॉट्स भी मिल जाते हैं ओपन माइक्स में आराम से, कॉमेडियंस भी बोलते हैं कि सही कर रहा है, हंस हंसती है जनता भी, क्या चीज़ है जो मैं क्रैक नहीं कर पा रहा हूँ, क्या चीज़ है।
कहाँ जाऊँ? हाँ। हम्म, हम्म,
और वो चीज़ ने, और बाकी सारे साथ के कॉमेडियंस अच्छा करने लग गए हैं, सबकी टिकट्स बिक रही हैं, मैं अभी भी हूँ।
हाँ, हाँ।
तो वो चीज़ थोड़ा सा मेरे को दुखी कर रही थी।
अच्छा।
बीच में फिर कोविड आया तो फिर जॉब पकड़ी मैंने।
अच्छा, छोड़ दी थी उस
इसके बीच में हाँ छोड़ दिया, जापान वपान आया था ना, तो ये सब छोड़ दी थी मैंने जॉब, और मेरा काम चलने लग गया था ठीक ठाक, मतलब ठीक ठाक इन द सेंस कि घर चल रहा था कि मेरे को छोटे मोटे शोज मिल जाते थे, बर्थडे में कर दी, किटी पार्टी में नाच दिया, नाचा नहीं मतलब ऐसे छोटे मोटे शोज मिल जाते थे, छोटे मोटे तमाशों से जो मैं अपनी जिंदगी बिता रहा था वो बिता रहा था।
<laughs> अच्छा, अच्छा। हाँ। राइट, राइट। हाँ। समझ गया, समझ गया। <laughs> घर में रोटी, चावल, दाल सब आ रहा था लेकिन हाँ, पनीर खाना था।
हाँ, सब आ रहा था, पनीर खाना था, <laughs>
मम्मी को Momos खिलाने चिकन वाले।
चिकन वाले।
<laughs>
तो हाँ, तो वो चीज़ जो है ना नहीं कर पा रहा था मैं क्रैक।
हाँ, हाँ।
दो तीन चार महीने मैंने नौकरी भी करी न्यूज़ चैनल में।
राइट, हाँ, हाँ।
हाँ, कुछ एक वीडियो हमने डाल, उसके बाद दो वीडियो और डाले थे मैंने, पर वो एकदम पिट गए, एकदम दो दो तीन तीन लाख पे।
ए, ए, अच्छा।
स्ट्रगल ऑफ अ comedian डाला था एक।
हाँ, और एक शायद आपने कोई तो कविता डाली थी वो अ,
एक कविता तो बहुत, उसको तो बहुत प्यार मिला लोगों का।
अच्छा, मूत्र वाली। हाँ, हाँ।
हाँ, मुंह रोक के लेटा हूँ, वो मुझे लगता है कि अभी तक का मैं अगर किसी काम को तुम बहुत अच्छा मानते हो, मैं वो, मुझे पता नहीं कहाँ से वो आ गई दिमाग में लेटे लेटे एक लाइन आई, मैं मुंह रोक के लेटा हूँ, मेरा कवि मन जो है मचल गया।
हाँ, मूत्र के। अच्छा। <laughs>
मैंने अपनी डायरी उठाई और अपने मोर पंख से मैंने लिखना शुरू कर दिया उसको।
ये दिल्ली की ठंड में ही हुआ होगा ये, तब एकदम कड़कड़ाती ठंड में।
ठंड में, ठंड में, ठंड में मेरे सारे दोस्त किसी कोई प्रोटेस्ट चल रहा था उस टाइम, उसमें जा रहे थे और मुझे लगा मैं भी आऊंगा, पर मैं मूतने तक नहीं उठ पा रहा था।
<laughs> लेकिन मैं <laughs>
तो मुझे उस पे आई कविता कि तुम्हारा स्ट्रगल वहां जो चल रहा है वो है, पर एक मेरा स्ट्रगल भी एक कहानी में बताना चाहता हूँ।
नहीं, नहीं, ये, ये भैया बहुत पीक का स्ट्रगल है, मतलब ये अपने आप से आप लड़ रहे हो, वो तो दुनिया से लड़ रहे हैं।
वही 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 चीज़ है।
<laughs> अच्छा,
तो वो चली कविता, पर कॉमेडी तो जैसी की तैसी थी। फिर ये पड़ी हुई थी वीडियो
कौन सी?
जॉब और पैशन, Kal Ki Chinta वाली। हाँ, ये दो साल से पड़ी हुई थी वीडियो, ये पड़ी हुई थी।
अच्छा, ये पहले से पड़ी हुई थी जो जिसमें आपके छोटे बाल है और वो वाली वो जो है, हाँ, अच्छा।
हाँ हाँ हाँ, ये ये पड़ी हुई थी और मैं दो वीडियो और डाल चुका था। और उसके बाद जब मैंने सोचा कि फिर से रिवाइव करता हूँ अपना सीन, तो मैंने एक और वीडियो डाली।
अच्छा।
आ, उसका नाम था ऑटो ड्राइवर, हाँ, टूरिस्ट गाइड।
अच्छा, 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 हाँ, टूरिस्ट गाइड, हाँ।
तो वो भी दो तीन लाख पे अटक गई।
हाँ।
तो मुझे लगा कि भाई मेरा ना हिसाब किताब बनेगा नहीं कुछ, मैं एकदम होपलेस हो गया।
<laughs>
मैंने क्लियर कर लिया, लेकिन मेरे दिमाग में था कि मैं जॉब भी करता रहूंगा और मैं Stand Up Comedy भी करता रहूंगा कि ये चीज़ मुझे बड़ी खुशी देती है और आ, मुझे इससे जो कमाई कुछ होगी वो भी मैं अपने रखूंगा अपने पास।
ठीक है, ठीक है। खुशी दे रही है, हाँ। हाँ।
और अब भगवान करे कि ऐसा कुछ हो जाए कि जॉब जितना पैसा मैं इससे कमा पाऊँ तो जॉब छोड़ दूंगा।
छोड़ दो, हाँ।
फिर वो वीडियो जब मैं डाल रहा था, हार्ड ड्राइव रखी तो बहुत पुरानी, और हार्ड ड्राइव गिर गई उसी टाइम,
हाँ। <laughs> ये भगवान ने एक संकेत दिया।
हार्ड ड्राइव गिर गई, खत्म। संकेत दिया कि भाई, और वो वीडियो तो मुझे लगा कि यार क्या हो रहा है मेरे साथ भाई।
<laughs>
फिर मेरी जिंदगी में मोहित वापस आता है।
मोहित अगेन।
मो- मोहित, उसने बोला कि आ, मैंने हर जगह वीडियो ढूंढ ली, हैबिटेट में फ़ोन कर लिया, बोले चार साल पुरानी वीडियो हम रखते भी नहीं, अब वो दोबारा फ़ोन भी मत करना।
<laughs> भगवान ने एक साथ दो संकेत दिए।
और फिर मोहित ने बोला कि तेरी एक वीडियो वो जिसमें शर्ट पहनी है तूने ब्लू कलर की, बोला हाँ हाँ, बोला है मेरे पास।
हाँ।
मैंने बोला हाँ, उसके पास रखी हुई थी वो वीडियो, क्योंकि हम लोगों ने साथ में शो किया था, वो तीन लोगों ने, मैं, मोहित और शिवम लखनपाल।
है? ये कैसे हो गया? अच्छा अच्छा तो कॉमन कॉमन वीडियो की पूरी ड्राइव हो गई।
हाँ, हम तीनों ने मिल के वो शो किया था, उसकी रिकॉर्डिंग हुई थी और तीनों ने पैसे दिए थे।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा बीच में एक और किस्सा हुआ था जो <laughs> आप अगर शेयर करना चाह करना चाहोगे?
बताओ यार, हाँ मैं करना चाह, मेरा यूट्यूब चैनल,
<laughs> तो इनका बीच में ना यूट्यूब चैनल शायद गायब हो गया था, जैसे सस्पेंड हो गया था।
मेरा यूट्यूब चैनल सस्पेंड हो गया था दोस्तों,
ओवर टू Ravi ji.
क्योंकि मैं फोन में, फोन से कुछ, वो भी मोहित के चक्कर में हुआ था, मैं ये हरामजादे के चक्कर में हुआ था कि वो उसने मेरी जिंदगी में कुछ एक काम अच्छा किया तो तीन काम गलत किए, फिर एक काम अच्छा किया, तो उसको मैं मारने जैसे ही जाता हूँ चाकू लेके, और वो फिर कुछ कि ब्रो मैं देख अच्छा कर दिया।
<laughs> ये वो इतनी जा रहा है हमारी लाइफ में। तेरे को घुमाया है मैंने दोस्त।
तो वो हुआ कि एक न्यूज़ चैनल के लिए हम लोग काम कर रहे थे, उसने बोला कि भाई एक ना हमको एक सैंपल भेजना है कहीं पे, तो एक काम कर अपने यूट्यूब पे वो वीडियो डाल दे अनलिस्टेड करके और उसका लिंक मुझे भेज दे, मैं उनको भेज दूंगा प्राइवेट करके।
अच्छा। ठीक है ठीक है ठीक है।
तो यूट्यूब पे भी वो पब्लिश नहीं होगा पर रहेगा तुम्हारे पास।
अनलिस्टेड होगा, लिंक हो जाएगा बस।
अब पता नहीं उस दिन कमरे का वाईफाई कितना तेज था या ये पता नहीं क्या हुआ, मुझे ऑनेस्टली समझ नहीं आता। मेरे फ़ोन के जितने भी वीडियोस थे वो सारे उस अपलोड खटाखट होने लग गए। जो भी फ़ोन में मेरे वीडियोस थे, अब उसमें बहुत सारे चीज़ें थी, वॉयलेंस के वीडियोस थे, पता नहीं कहाँ से घर वाले होते ना वो ग्रुप में कि भेजते रहते हैं कि हाँ कि जो है ये किसी ने अपनी औरत मार दिया, उसका सर काट के ले जा रहा भाई।
व्हाट्सएप वाले हाँ हाँ हाँ। हाँ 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 हाँ। हाँ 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 हाँ।
वो वीडियो, गाने के वीडियोस दो तीन, म्यूजिक के वीडियोस दो तीन, अनैतिक गलत वीडियोस।
<laughs> यंग यंग खून है।
<laughs> जब यंग वो भाई वो मैंने भी मैंने देखे भी नहीं थे भाई, वो ऑटोमेटिक जो डाउनलोड पहले लगा रखा था, हाँ तो पहले भेजा करते थे लोग, चला गया वो वीडियो, डलता गया खट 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 यूट्यूब पे।
हाँ हाँ व्हाट्सएप पे दोस्तों के ग्रुप में हो गए, आ गए हाँ। <laughs> ओ फक ओ फक।
और फिर यूट्यूब ने खुद ही वहां जो यूट्यूब पे बैठा होगा बंदा सोचा होगा ये क्या डाल रहा है, ये क्या डाल रहा है, वो जो बंदर रहा होगा, हो सकता है अगर कोई हो। फिर थोड़ी देर में अरे साहब ये क्या डाला जा रहा है भाई, ये क्या डाल रहा है, प्लग निकालो, प्लग निकालो, ये मैं नहीं डिलीट कर पा रहा। कि इतना मल्टीपल वायलेशन मैंने कर दिया यूट्यूब के लिए कि उन्होंने सस्पेंड कर दिया वो वीडियो, वो चैनल हटा दिया।
ओ फक।
बोला आपका चैनल हम परमानेंटली सस्पेंड कर रहे हैं। तो मैंने बहुत पहले तो रोया, एक बिना Momos खाए रोता था मैं, एक हफ्ते में पड़ा रहा, सो रात भर सोता था, सुबह उठता था, फिर रोने लगता था कि यार मेरी ज़िंदगी, उस टाइम जॉब नहीं थी मेरे पास, जॉब थी नहीं थी, तो एक ही कमाई का जरिया था कि यूट्यूब से जो थोड़े बहुत शोज मिल जाते थे वही मेरी ज़िंदगी का पार्ट बने हुए थे।
अच्छा जॉब छोड़ चुके हो? शिट यार शिट।
बहुत एफर्ट मारने के बाद जो है उन्होंने उन्होंने बोला कि परमानेंटली आपका सस्पेंड है।
<laughs> मुझे लगा था बोलोगे रिवाइव हो गया।
नहीं नहीं उन्होंने बोला कि आप
जा सकते हैं, नमस्कार।
भाड़ में जाओ आप।
ओह शिट!
तो फिर मैंने फिर अपने मन को समझाना शुरू किया कि टैलेंट तो मेरे अंदर है ना, मैं हूँ इंसान, मैंने जब मैंने मैं तो नहीं मरा हूँ तो मैं कर लूँगा।
सही बात है। सही बात। ठीक है।
फिर फ़ोन आया कि आपका शो करवाना है, पर आपकी वीडियो कोई नहीं है, हम आपको कैसे देखें?
हाँ।
फिर मेरा मूड खराब। पर कुछ दिन में अपने आप ही आ गया, उनको समझ में आया,
वो टॉक्सिक एक्स होता है ना जो <laughs> वापस नहीं
उनको भी समझ में आया होगा जो जो चैनल वाले होंगे कि भाई ये बंदा जो है चार वीडियो जेन्युइन इसने डाले हैं, उसके बाद अंड बंड तो थोड़ी डालेगा तो कोई गलती हुई है।
यूट्यूब वाले।
फिर यूट्यूब आ गया।
आ गया भाई, कितना टाइम 1 साल लगा या शायद 6 महीने?
नहीं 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 नहीं, छः महीने, छः महीने के अंदर आ गया।
अच्छा। 6 महीने। बट टफ फेज़ होगा वो वाला तो एकदम <laughs> कान पट्टी में एकदम।
बहुत ज़्यादा, बहुत, दो दो लाख सब्सक्राइबर थे उस टाइम मेरे, दो लाख सब्सक्राइबर मेरे पास वो आ चुका था, सिल्वर बटन चांदी वाला सब कुछ आ चुका।
अच्छा, ओ भाई साहब मतलब it's a good सिल्वर बटन. अरे भैया। ठीक है, कट्टू मोहित मोर
इसे यूट्यूब वाले कुछ पंगे तो नहीं करेंगे ना? यूट्यूब पे डालते हैं कि
नहीं क्यों करेंगे? देख लेंगे वो अभी बाद में देखते हैं इसके बाद।
नहीं, पंगे तो वो सस्पेंड कर देंगे तो क्या है।
<laughs> मेरे चैनल पे जाएगी।
ठीक है।
<laughs> ओह! अच्छा, फिर कट्टू मोहित मोरानी ने आपको वीडियो दी?
मोहित ने बोला कि भाई वो वीडियो है मेरे पास।
है, कल की चिंता नहीं करता।
मैंने बोला कि जितना जल्दी हो सके तो मेरा दोस्त है और मैं भी दोस्त हूँ तेरा।
भेज दो।
और फिर उससे तुरंत लिया क्योंकि उसके साथ उसके पास कोई चीज़ टिकती नहीं है, पता नहीं कहाँ से टिकी रह गई। मतलब वो ऐसा आदमी है कि जिसको बोल दोगे ना कि भाई मेरे लिए ना जा रहे हो तो ये सामान ले आना, बोला हाँ हाँ भाई ठीक है,
ओह! <laughs>
बोल के चला गया। अगले दिन बोला भाई सामान, बोला वो तो मेरा कुत्ता खा गया, तो खा गया तो खा गया, मैं क्या करूँ। तो वो वाला इसका हिसाब किताब अनअपोलोजेटिक और कुछ भी।
अरे भाई साहब। <laughs> ज़ीरो फक गिवन।
हाँ तो मैंने बोला भाई तुरंत पहले ये ले लिया, thanks for Mohit, thanks to Mohit यार कि वो रहा।
<laughs>
वो फिर वो वीडियो डाला मैंने, उसके बाद फिर वो वीडियो
हाँ। बट आई थिंक वो वीडियो जाने के बाद इंस्टाग्राम पे आई थिंक उसके भी बहुत बाद में फटा वो जो सिर्फ वो पर्टिकुलर लाइन कल की चिंता नहीं।
कल की चिंता ना। हाँ
और मजेदार बात है तब आप कल की चिंता करते थे <laughs> जितना मुझे लगता था।
मैं एक साल तक वो बिट करता रहा, मैं एक साल तक
हाँ। नहीं नहीं मैं बिट नहीं मैं जेन्युइनली कह रहा हूँ कि तब आपकी सिचुएशन ऐसी होगी कि कल की चिंता है।
तब भाई वो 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 सारा आप अगर वो बिट देखोगे तो पूरा डिप्रेशन,
हाँ। अच्छा डिप्रेशन से भरा बिट है वो वाला।
वो तो पूरा आप उसमें सैड बातें ही हो रही हैं, गर्लफ्रेंड छोड़ के चली गई, मोटापा है, काम नहीं है, बच्चों बचपन में भी अच्छा नहीं बीता, वो सब, तो वो सैड टाइम ही है।
अच्छा हाँ हाँ। देख हाँ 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 हाँ।
कॉमेडी का मैं हमेशा ये मानता हूँ, कॉमेडी का जो मूल है वो ट्रेजिडी ही है, दुख से ही कॉमेडी उपजती है।
वो तो है हाँ। हाँ हाँ हाँ।
आप आ, वो बता रहा था कोई डायरेक्टर सुनील क्या शेट्टी है, रोहित शेट्टी, कि हेरा फेरी फिल्म बहुत Funny है, उसमें सब दुख से भरे हुए हैं, किसी के पास खाना नहीं, किसी को बहन की शादी करवानी है, वो सब चीज़ें हैं।
रोहित शेट्टी हाँ। हाँ गरीबी है हाँ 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 हाँ। सबकी अपनी एक स्टोरी चल रही है।
तो वो एक टाइम आने के बाद वो दुख जो है और दूसरे का दुख आपकी खुशी बनता है। ये सैड बट यही रियलिटी है लोगों का, लोगों को दूसरे का दुख देख के मजा तो आता है।
राइट हाँ।
<laughs> जीवन का सुख तो
और जब आप अपने दुख पे मजाक उड़ाने लग जाओ तो आपसे बढ़िया कुछ है ही नहीं।
राइट राइट।
तो वो वही चीज़ था कि वो कल की चिंता वाला फिर।
बट वो वायरल बहुत टाइम बाद हुआ आई थिंक ना, 6 महीने
नहीं नहीं, वो मेरे ख्याल से दो महीने बाद जो है ना, दो तीन हफ्ते बाद ही मैंने आ, या एक महीने बाद वो वीडियो तो ठीक ठाक चलने लग गया था।
सडनली फटने लग गया। अच्छा। अच्छा।
मतलब वो एक लाख व्यूज उसके आए पहले हफ्ते के अंदर।
अच्छा।
नहीं नहीं, एक मिलियन व्यूज हुए एक महीने एक हफ्ते के अंदर।
एक हफ्ते में 1 मिलियन, नाइस नाइस।
एक हफ्ते में एक मिलियन व्यूज हो गए, जो कि बहुत बड़ी चीज़ थी।
अच्छा, बहुत उस टाइम, हाँ हाँ।
और उसमें बहुत जेन्युइन कमेंट भी आ रहे थे, जापान वाले की तरह नहीं आ रहे थे कि भाई क्या बोल रहा है।
<laughs> अच्छा, हाँ।
तो उसमें लग रहा था कि भाई बहुत Funny है, लंबे लंबे कमेंट लिख रहे हैं लोग। अब सबसे ज़्यादा कमेंट उसी पे है अभी भी मेरे यूट्यूब पे, तीस हज़ार कमेंट किए हैं लोगों ने।
अच्छा, अरे भाई साहब, तो उससे मतलब आपको लगा होगा कि I am back in the game.
मुझे लगा कि नहीं, मेरा कॉन्फिडेंस इतना खत्म हो चुका था ना, मुझे लगा ये तो भाई ये वही हो रहा है फिर जापान जापान, हाँ जापान इंडिया हो रहा है ये।
Fluke है, फ्लूक, फ्लूक, हाँ।
फिर रील पे भी देखा, रील वाला भी मेरे साथ पहले हो चुका था, रील पे भी वायरल हुआ, रितेश देशमुख ने कर दिया, हाँ खाली वाली, वो बहुत पहले मेरे साथ हुआ था, रसगुल्ले वाला पान है तो टिकटॉक पे चला था वो भी।
हाँ। अच्छा, बन चुकी थी पहले भी रील्स पे भी। हाँ, हाँ, कोई तो था, हाँ हाँ, तब तब चल रहा था, हाँ।
तो <clears throat> मुझे लगा कि ये सब वही रिपीट हो रहा है, करियर इसमें अभी मेरा बना नहीं।
भगवान टेस्ट ले रहा है।
कौस्तुभ ने मेरे को बोला कि भैया आप शो करो। मैंने बोला मेरा शो बिकता नहीं है, ये मेरी खासियत है।
हाँ, हाँ, हाँ।
तो <laughs> तो बोले नहीं नहीं आप आप प्लीज करो शो, मैं आपका शो करता हूँ।
<laughs> टैलेंट है। हाँ, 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 हाँ।
तो पचास साठ सीटर का वेन्यू था, सत्तर टिकट बिक गए उसके।
ओ भाई साहब।
हाँ मतलब उससे ज़्यादा लोग बिठा नहीं सकते थे।
हाँ, हाँ।
तो वो मेरा पहला शो था और उसने मेरे को कॉन्फिडेंस दिया कि लग रहा है कि अब जो है, अब हाँ कुछ थोड़ा जीवन में चेंज आएगा, लोग थोड़ा।
कुछ तो हो रहा है, कुछ तो हो रहा है। हाँ, हाँ।
तो मैंने देखा कि एक लाइन लगी है मेरे शो के लिए, मैं बिलीव ही नहीं कर पा रहा हूँ।
हाँ, हाँ। वो होता है ना कि आप चलते जा रहे हो और सडनली देखते हो ये कोई बड़ा आर्टिस्ट आ रहा है क्या, वो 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 वाला, हाँ।
हाँ हाँ हाँ, वो मेरे दिमाग में उसके लिए मैं रेडी नहीं था कि भाई ये मेरे को देखने आए हैं, ये पोस्ट पोस्टर के साथ मेरे फोटो खिंचवा रहे थे लोग।
कि मेरे लिए, मेरे लिए। <laughs> हाँ। अरे भाई साहब, कुछ तो हुआ है।
तो मुझे लगा कि यार शाहरुख खान को अभी मेहनत करनी होगी इस लेवल का।
<laughs>
हाँ
अच्छा, तो उसके बाद से तो आई थिंक फिर जर्नी थोड़ी सी स्मूथ, फिर तो आई थिंक गेम अप ही होता गया मुझे लगता है तब तो फिर।
फिर हाँ फिर फिर ना, लेकिन जब ये वीडियो डल गया तो मुझे लगा फ्लूक है, मुझे ये लगा कि ये एक वीडियो चल गया है मेरा, अब आगे तो दूसरा वीडियो पेरेंट्स वाला वो भी अच्छा रिस्पॉन्स रहा, तो मुझे लगा कि जनता मुझे पसंद कर रही है, स्वीकार कर चुकी है।
अच्छा, अच्छा, फिर वो भी चले गए। आप पसंद कर दिया। हाँ, कि I am funny.
Tickets में भी ऐसे बढ़ते बढ़ते सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ growth हुई टिकट्स में भी।
Right, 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 राइट, हाँ। और फिर आई थिंक ये जो अभी जो अब आपका ये Mini Vlogs जो बनते हैं रॉ वाला, ये भी आई थिंक तुक्के ही थे, मतलब तुक्के इन द सेंस कि आपको पसंद था क्योंकि मैं आपकी पहले भी रील्स देख रहा था।
तो ये मुझे ना व्लॉग बनाने का मन था, मुझे व्लॉग बनाने का बहुत मन था।
अच्छा, व्लॉग बनाने का मन था।
मेरी इंस्पिरेशन गौरव कपूर सर रहे हैं और उन
अच्छा।
तो उन पर जिस तरह के व्लॉग वो बनाते हैं वो मैं उस टाइप का नहीं बना पा रहा था। बनाने का सोचा भी नहीं था कि मैं वो उसको उस कैटेगरी कुछ बोलते हैं लाइफ स्टाइल व्लॉग बोलते हैं शायद।
राइट।
लाइफ डेली लाइफ व्लॉग जो भी है।
हाँ, हाँ, हाँ।
पर मुझे आ, मुझे घूमता बहुत हूँ तो मुझे यात्राएं करनी पसंद है।
राइट, राइट।
तो मुझे लगा था मैं Travel इतना करता हूँ तो मैं करूँगा व्लॉग।
हाँ, हाँ, हाँ।
और मैंने फिर बनाने की कोशिश भी करी पर वो मुझे से हो नहीं पाया। वो बड़ा लेंदी प्रोसेस है कि आप कैमरा लेके कि यहाँ ये हो रहा है, मतलब आपको ट्रांसपेरेंट होना पड़ेगा, प्लस वो बड़ा क्या बोलते हैं कन्विक्शन चाहिए उसके लिए, उस वो भी एक पैशन वाला काम।
हाँ। आपको ट्रांसपेरेंट होना पड़ेगा। राइट। हाँ, वो आप अगर हाँ, गौरव।
और हैट्स ऑफ टू गौरव कि उन्होंने बहुत बढ़िया जो है
<laughs>
वो कर लिया जो है, बहुत बढ़िया। ये तो यार कमाल की चीज़ है कि 10-15 में है ना, वो बहुत आपने किया था हेयर कट वाला, देखा मैंने, मैंने बोला और आ रहा होगा
हाँ, वो मैंने भी एक दो बार ट्राई की थी, बहुत फटती है भाई, बहुत बहुत टफ। एक है हाँ, वो, वो <laughs> नहीं नहीं भाई, वो दो के बाद मैंने कहा भाई ये कैसे यार डेली की आपकी, मतलब आपको अपने सारे मोमेंट्स कैप्चर करने हैं ना, वो बहुत टफ है।
कैसे कंटेंट निकलेगा।
हाँ।
तो मैं ना ये जो अभी कर रहा हूँ ये Travel व्लॉग्स में, ये मैं वैसे रील्स में करता था कि मैं एक कोई पॉइंट उठा लिया कि बच्चे झूला झूल रहे हैं तो कुछ उस पर बना दिया, कुत्ते हैं तो कुछ उस पर,
हाँ। अच्छा। उसी पे बकचोदी कर दी। हाँ, हाँ। देखा था एक तो एयरपोर्ट वेयरपोर्ट पे भी करते थे। हाँ, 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 हाँ।
एयरपोर्ट पे हाँ तो कुछ ऐसा बना दिया। मैंने ऐसे था कि यार मैं बनाता हूँ व्लॉग। तो एक अनुराग माइनस वर्मा करके वो पॉलिटिकल व्लॉग्स बनाते हैं और बड़ा सटायरिकल उनका व्लॉग होता है।
हाँ, हाँ। हाँ, देखा है, हाँ, याद है, हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
वो मुझे बड़ा पसंद था स्टाइल।
अच्छा, अच्छा।
और देखा होगा आपने कि रविवार के दिन मुझे सीकर जाने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। सीकर की बड़ा डॉक्यूमेंट्री वाली स्टाइल में, बोला ये बहुत बढ़िया है, Funny है ये।
हाँ, सो, हाँ, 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 हाँ। फॉर्मेट, हाँ।
तो वो मुझे पसंद था।
अच्छा।
तो मैंने फिर डालना शुरू कर दिया, ऐसे छोटे छोटे व्लॉग्स शुरू किए। फिर एक बार मेरा एक अपना स्टाइल डेवलप हो गया। फिर एक पाकिस्तान वाला वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो गया और उससे मैं बन गया सीक्रेट एजेंट।
वो फट गया भाई, वो फट गया, हाँ, वो तो ये सीक्रेट एजेंट।
मैंने ऐसे ही उसमें बनाया था, लेकिन उसके बाद लोग मुझे एजेंट के रूप में ही पहचानने लगे।
<laughs> हाँ, हाँ।
फिर मैंने भी उसको कंटिन्यू रखा। मुझे हाँ स्टोरी बन रही है तो फिर वो है, तो जहाँ जाता हूँ मैं मुझे मज़ा आता है।
कि वो स्टोरी बन रही है तो उसको, हाँ। नाइस, नाइस।
अब ये हो गया कि लोग लिख रहे हैं कि भाई Stand Up Comedy छोड़ दो, अब व्लॉग करो।
<coughs> <laughs>
तो ये ये तो
ज- ज्यादा बोल रहे हो आप।
बाकी व्लॉग्स तो यार उसको जितना प्यार मुझे मिला है व्लॉग्स से, जितना प्यार मुझे व्लॉग्स से, ट्विटर पे भी वायरल, क्या बात है।
प्यार में, हाँ सच में यार, ट्विटर पे वायरल देखा था मैं। हाँ, हाँ।
तो उतना जो है उतना मुझे लगता है कि ये कमाल है, मतलब मैं बहुत अच्छा महसूस करता हूँ और मेरा वो घूमना मुझे अच्छा लगता है और घूमने के लिए अब मुझे आप प्रेरित करते हैं।
नाइस। हाँ, हाँ। <laughs> नाइस। हाँ, अब तो वो मतलब वो कमर्शियल एंगल भी आ गया ना। <laughs> ब्रांड डील कहती है कि जाओ घूम के आओ, थाईलैंड घूम के आओ।
मैं एक मैं एक चीज बता रहा हूँ, कमर्शियल एंगल ऑनेस्टली नहीं भी होता ना, मैं करता, मैं करता।
तो भी आप कर रहे होते। हाँ नहीं वो तो है।
इसमें कुछ भी एक रुपया भी नहीं मिल रहा होता, वो तो डील आ जाती है, बहुत पैसा मिल जाता है, ठीक है।
<laughs> वो तो आपका प्यार है जो इतना पैसा दे देता है।
तो प्यार है, हाँ वो चीज है, लेकिन अ, हम्म, जो है नहीं होता तो भी मैं करता।
<laughs> हाँ।
मुझे हंसाना पसंद है लोगों को, और मुझे खुद भी खुश रहना पसंद है।
नहीं। हाँ।
और मैं, मेरे दिमाग में जो आता है, बहुत सारे लोगों के मैसेज, उससे कितने लोग Bollywood के कुछ लोगों ने मुझे मैसेज किया। हाँ हाँ, अ, हर्षवर्धन राणे ने मुझे मैसेज किया कि भाई तुम्हारा बहुत अच्छा लगा।
अच्छा अच्छा अच्छा। ओह। आई लाइक द वे आपने Bollywood और हर्षवर्धन राणे को
हाँ हाँ, नहीं अरे भाई बहुत अमेजिंग एक्टर है यार वो, उनकी फिल्म आ रही है दंगे, उसका भी प्रमोशन मैं कर दे रहा हूँ। <laughs> फिर वो भी सौरभ सचदेवा सर भी आए, मेरे लिए सरप्राइज था, मेरे शो में आए दोनों लोग
नाइस। अरे अच्छा। अच्छा नाइस नाइस नाइस। हाँ वो तो भाई एक्टिंग कोच है।
भाई, मतलब। और अपार शक्ति खुराना का मैसेज आया कि भाई बहुत बढ़िया।
हाँ। अरे भाई नाइस।
तो ये सब चीजें तो आपको लगता है कि यार है ना, मतलब जब वैलिडेट करती है।
हाँ कुछ अच्छा ही कर रहे हो यार जब यहाँ तक पहुंच रही है लोग अपने। और डीएम अगर कोई कर रहा है ना आपको, वो उसने दो लेवल पे एफर्ट मारा है, देखा कि भेजूंगा यार, मेरे को मन कर रहा है इसको भेजने का।
हाँ
अभी जीतू का मैसेज आया था, हाँ जीतू भैया भाई ये अट्ठारह का है बहन का लोड़ा वो वाला <laughs> ये अट्ठारह का है साला।
जीतू भैया का मैसेज आया यार। <laughs> हाँ अब तुम सोचो यार, टीवीएफ में एक टाइम पे काम है, जीतू भैया इज माय फेवरेट, लाइक शुरू से ही मुन, मुन्ना जज्बाती उनका पहला डेब्यू था मेरे ख्याल से, वहां से जो है मैं फॉलो कर रहा हूँ।
हाँ हाँ <laughs>
और तुम वो बंदा तुमको अप्रिशिएट कर रहा है,
वो उसका वो उनका वो याद है मिक्की भैया पता है कितना सेक्स करते हैं मिक्की भैया, मिक्की भैया, अरे भाई वो मैं हंस गया था, लो, लोट पड़।
मुझे बहुत लगा।
<laughs> टीवीएफ।
बोट, बोट वाले अमन गुप्ता जी ने फॉलो किया मुझे।
अरे बस बस सही है, मेरे को भी कहता है बट
अरे ये गुप्ता वाला हिसाब किताब तो नहीं है हाँ।
यार <laughs> पूछूंगा मैं उससे कि ना, आप क्या कम्युनिटी बिल्ड कर रहे हो क्या अपनी सारे गुप्ता?
मुझे बहुत अच्छा लगा यार, बहुत बढ़िया।
नाइस। <clears throat> वेब सीरीज की बात हो रही थी, आ, खत्म करने से पहले मैं चाहूंगा कि एक वेब सीरीज आपने मेरे को बताई थी कि ये देखना, Breaking Bad, जो मैंने नहीं देखी थी।
अरे Breaking Bad, Breaking Bad पे पूरा अलग पॉडकास्ट कर सकता हूँ मैं, Breaking Bad पे पूरा अलग ही हो सकता हूँ।
आ। <laughs> तो Breaking Bad के लिए अलग कर दे इसको, अभी नहीं करे।
नहीं नहीं अरे
<laughs> जेसी पिंकमैन आपको ज्यादा पसंद है ना वॉल्टर वाइट से?
मुझे मुझे जैसे पिंकमैन,
जेसी, मतलब आप, आपको लगता है कि उसने पूरी स्टोरी को, मतलब वॉल्टर वाइट से ज्यादा उसने संभाला?
देखो मैं एक चीज बताता हूँ, लोगों को लाउड कैरेक्टर्स पसंद आते हैं,
ठीक है,
लोगों को लाउड कैरेक्टर पसंद आते हैं, कभी भी वो डेप्थ में नहीं जाना चाहते, कभी भी वो जहां पर Jesse Pinkman is a very good human being, हमेशा ही वो एक अच्छा इंसान रहा है।
राइट राइट।
प्रोफेसर हरामी निकल गया, उसका जो वो था ना वो पहले ही खत्म हो चुका था कि तुमको घर वालों को बचाना है उसने पैसे इतने कमा लिए थे, वो रुक जाता, लेकिन उसकी हवस थी उसको, और उसको पर्सनैलिटी इतने सालों से जो उसने दबा के रखा था कि भाई मैं लूजर रहा हूँ, अब मैं फाड़ूंगा सबकी, उसको पावर आई थी।
<laughs> प्रोफेसर तो हाँ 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 सही कह रहे हो। हाँ हाँ हाँ। सही बात है। फाड़ूंगा हाँ।
जैसे पिंकमैन बस एक अच्छा आदमी गलत जगह पर गलत लोगों के साथ फंस गया था। हालांकि प्रोफेसर और उसका जो रिलेशन था, ये Breaking Bad सीरीज की बात कर रहे हैं, इन केस किसी को नहीं पता, अगर आपने वो सीरीज नहीं देखी तो आप अपनी लाइफ का एक बहुत बढ़िया कंटेंट मिस कर रहे हो।
हाँ।
आप वो देखो। मैं ये मुझे एक चीज ये भी लगती है कि आर्ट जो है, जब भी मैं कुछ अच्छा सिनेमा या अच्छा कुछ देख लेता हूँ तो आपको बताना चाहिए लोगों को।
हाँ। राइट राइट राइट
आर्टिस्ट जो है ना, या आर्ट जो है ना, वो फैलने से ही होता है। उसकी जो कमाई वमाई होगी वो अपनी जगह है, पर जितने लोग देखेंगे, जितने लोगों तक वो आर्ट पहुंचेगा, उसका सक्सेस ही उतना है, उसका इम्पैक्ट उतना है।
सही बात है। राइट हाँ। सटल वे में ये कह रहे हैं इस podcast is a good art. <laughs> तो
पॉडकास्ट को भी आप शेयर करो, आपको बेहतरीन इंटेलिजेंट लोग जो महान इस सदी के महानतम Comedian हैं, आने वाले समय में ये पॉडकास्ट इतिहास में दर्ज होगा, सीढ़ियां इसकी बनेंगी, बड़ा बड़ा तवा जो है।
चलो बहुत बढ़िया। <laughs> हाँ तो जैसी पिगमेंट पे थे हाँ।
जैसे पिंकमैन मुझे प्यारा कैरेक्टर लगा, लगा कि यार ये आदमी है जो
सब कुछ कर रहा है अपने हाँ उसको कुछ नहीं मिला।
सब कुछ कर रहा है और उसको कुछ नहीं मिला लाइफ में, ना उसको उसकी गर्लफ्रेंड मिली, वो, वो पहली वाली वो मर गई जो है, दूसरी वाली को भी मार दिया गया, कुछ भी उसको नसीब नहीं हुआ।
मर गई वो। हाँ मार दिया हाँ।
और लास्ट में उसका जो है अंत तो मरा तो नहीं वो, पर उसको फिर Breaking Bad अंत होते होते उसको पकड़ लिया था ना लोगों ने, फिर उसको निकलते हुए वो देखा जो कि वो कौन सी एल कमीनो आई थी, तो एल कमीनो नहीं देखी आपने?
हाँ। हाँ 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 हाँ। नहीं मैंने नहीं देखी।
Breaking Bad भी नहीं देखी?
Breaking Bad तो देखा हुआ आपके कहने पे ही मैंने देखा था।
कैसी लगी थी आपको?
अच्छी थी अच्छी थी। मतलब वो वो मुझे लगा था कि हाँ एक different type of web series थी जो मैं मिस कर रहा था क्योंकि उससे पहले अभी तो वो मनी हाइस्ट और ये सब देख रहा था मैं तो हाँ, हाँ तो वो वो अलग ही गेम है मतलब वो
मनी हाइस्ट मैंने नहीं देखी। और अगर Breaking Bad आपको बहुत अच्छी लगी है तो उसका एक कैरेक्टर स्पिन ऑफ है, बेटर कॉल सोल, बहुत बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
जी। हाँ हाँ वो जो लॉयर था हाँ तो देखते हैं। सही है। <laughs> बीच में ब्रेक हो गया। लेकिन जाने से पहले जाने से पहले अभी तो क्योंकि <clears throat> मुझे लगता है पॉडकास्ट बहुत लंबा जा सकता है।
हम्म।
मैं मुझे ऐसा लगता है मुझे पता नहीं हमारा डिस्कशन इस बात पे हुआ है कि नहीं हुआ। Osho को आप फॉलो करते हो? Osho की जो लर्निंग्स हैं या Osho के जो ऑडियो पॉडकास्ट होते हैं वीडियो होते हैं।
देखिए Osho की बात है, अगर आप डीप में घुसोगे ना तो वो तबाही की तरफ ही ले जाएंगी।
<laughs>
मैं ये क्लियरली मानता हूँ क्योंकि वो बहुत कॉन्ट्राडिक्टरी आदमी है। वो आप आज कुछ और बोल रहे हैं, कल कुछ और बोल रहे हैं। But the best thing is about Osho and being a comic मैं पसंद करता हूँ, तो Osho बहुत Funny है
हाँ उनका वो फक वाला एक तो मतलब वो तो ऐसी
और बहुत आप, मैं कह रहा हूँ कि आप लगा लो उनको ऑडियो Osho के चुटकुले, बहुत Funny, बहुत ही ज़्यादा और अगर कॉमेडी, इतने सारे कॉमेडियंस हैं और सब चीज़ें, बट Osho से बेस्ट मुझे हिसाब किताब ही नहीं लगता कि कैसे पंच प्रीमाइस और उसके पहले सेटअप कैसे बना रहा है।
हाँ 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 हाँ। हाँ।
एक था कि आप ना पंच में इतना, पंच आने से पहले आप प्रीमाइस में ही इतना बांध दो कि यार आगे क्या बोलने वाला है ये बंदा, वो बंदा वहीं से ही बांध के रखता है शुरू से ही, तो उनका वो रहा है।
हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। राइट।
बाकी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कंट्रोवर्सी वगैरह तो अपनी जगह है, वो तो कोई भी आदमी जब खुल के बोलता है तो कंट्रोवर्सी होती है, लोगों को सुनने की आदत है नहीं।
कंट्रोवर्शियल बातें हैं। सही बात है, सही बात है।
पर
बट आप फॉलो करते हो मतलब रिजिड टाइप, मतलब हार्डकोर टाइप?
फॉलो मैं नहीं करता हूँ, पर मैं बहुत सारी बातों से इत्तेफाक रखता हूँ, मुझे पसंद है।
अच्छा। अच्छा, अच्छा।
फॉलो करना तो मतलब ये हो गया ना कि तुम, हाँ मुझे पसंद है।
हाँ, मतलब इत्तेफाक करना ही कहता था, मतलब जैसे वो होता है ना, जैसे कोई बाबा है, हाँ।
Osho का अगर मैं रील चला रहा हूँ, Osho की कोई रील आ गई तो मैं सुनूंगा, क्या बोल रहा है ये, क्या बोल रहे हैं ये।
तो सुनोगे, हाँ सुनूंगा, हाँ वो, वो वही कह रहा था, वो वही कह रहा था। सही है, सही है।
हाँ
अभी आप कुछ और कर रहे हो स्टैंड अप के अलावा? स्टैंड अप चल रहा है, व्लॉग चल रहे हैं, और एक नया चैनल बनाया है, उसका मैं लिंक डाल दूंगा।
हाँ, वो देख लेना भाई,
<laughs> अ, क्या नाम है उसका? Ravi Gupta shorts.
Ravi Gupta shorts, मन करे तो उसको फॉलो करो, आ, मतलब सब्सक्राइब करो, उसको सब्सक्राइब करना होता है वैसे घंटी वंटी दबा के।
Shorts, सही है। सा-, हाँ। हाँ, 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 हाँ। उसके अलावा भी क्या कर रहे हो अभी?
और
Travel, स्टैंड अप और, और उस पे व्लॉग्स।
बस Travel घूम रहा हूँ, व्लॉग्स, मुझे व्लॉग्स ही अभी एक्सप्लोर किया है मैंने और मुझे ये मज़ा आ रहा है और मैं देख रहा हूँ कि इसमें कहाँ तक जा सकते हैं, इसमें कितना खेल सकते हैं, क्या कर सकते हैं।
मजा आ रहा है। क्या इसमें लेयर कितनी बांध सकते हैं, क्या कर सकते हैं?
क्योंकि जब भी मैं मैं हमेशा डालता हूँ और मैं हमेशा सोचता हूँ कि यार ये उतना Funny तो नहीं है, पर वो फट जाता है।
अच्छा, फट जाता है।
मैं ट्रेन वाला मैंने सौरभ के साथ घूम रहा था तो बनाया कुछ, Saurabh Saurabh Pandey is a comedian जो बहुत Funny है, बहुत ज़्यादा Funny है।
अभी डाला है, हाँ, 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 हाँ। हाँ। राइट।
मैं जितना मैं समझता हूँ, बनारस गया पूरी रात नहीं सो पाए क्योंकि वो बंदा रोस्ट कर रहा था बस रैंडम लोगों को, उसको कोई मतलब नहीं है, उसको कोई दिक्कत नहीं है कि ये बंदा मुझे मार देगा, ये बंदा मुझे पीट देगा।
<laughs>
He is like a roasting random आदमी, कोई भी रास्ते चलते खाना खा रहे हो, कोई भी तुमसे मिला, अंकल किसी भी उम्र के हो तुम, तो वो बंदा है कि वो अनफिल्टर्ड आदमी भरा बैठा हुआ भाई, वो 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 जो है अलग ही इंसान है।
<laughs> वो अच्छा, भरा बैठा हुआ जो लौंडे होते हैं ना कि अच्छा, अच्छा।
उसके साथ मैंने एक वीडियो बनाया और वो बहुत फट गया, अभी सबसे ज़्यादा व्यूज़ उसी पे है, ट्रेन व्लॉग, ट्रेन व्लॉग, हाँ अठारह अठारह मिलियन, सत्रह मिलियन हो गए उस पर व्यूज़।
अच्छा, अच्छा, अच्छा। अरे भाई, अच्छा, ओ भाई साहब।
तो वो तो फिर बहुत, तो मुझे मैं हम और वो मुझे लग रहा था कि इसमें तो कुछ हो है ही नहीं, ये ट्रेन के अंदर की बात है।
क्या ही है ये। हाँ, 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 हाँ।
व्लॉग लोगों को पसंद आते हैं जहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हो रही हों, कंटिन्यू कंटिन्यू चेंज हो रहा है, जो मुझे मेरी समझ है, पर उसने मेरी धारणाएं तोड़ दी।
सही बात है। हाँ, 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 हाँ। हाँ। <laughs>
तो मुझे लगता है भाई नहीं पता यार जनता को क्या पसंद आएगा नहीं पता।
अरे इतना वो अब वैसे भी वो हमें पता चल जाए तो फिर बात ही क्या है मतलब।
प्लस एक चीज़ मुझे सबसे अच्छी लगती है कि मेरे जो व्लॉग से ना ऑफेंड नहीं होता कोई भी।
राइट, जो स्टैंड अप से काफी लोग हो जाते हैं।
बहुत अभी तो बहुत ऑफेंड हो रहे हैं लोग, बहुत ज्यादा गालियां दे रहे हैं हर चीज पे बिना किसी मतलब के।
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, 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 हाँ।
और जब ऑफेंड जो भी हो रहे हैं उनको लोग और गालियां दे दे रहे हैं कि तू पागल वागल है क्या, तू क्या बातें कर रहा है भाई तू।
<laughs>
जैसे मैं बनारस गया तो वो मलइयो करके एक, अब भाई नहीं अच्छी लगी मुझे क्योंकि वो दिखने में इतनी एग्जॉटिक बढ़िया लग रही है पर मुंह में झाग है, झाग झाग होता है, वो मिठाई का झाग होता है।
हाँ, हाँ, हाँ।
तो बोले ये एक बंदा लिख रहा है कि भाई तू सब कुछ बोल देना लेकिन मलइयो के बारे में बोला हम के तू एक रिलीजन चुन ले, तू क्या है, अगर तू मलइयो ही तुम्हारा धर्म है, इतना एग्रेसिव हो जा रहा है तो बाकी चीजों पे तो हाँ मतलब फिर ये चीज है ना कि तुम क्या सोच रहे हो भाई, ये अगर तुम इतनी चीजों पे ऑफेंड हो जा रहा है कि तुम्हें एक चीज पसंद आई और मुझे नहीं पसंद आई और मैंने बस बोल दी तो ठीक भाई रिलैक्स, तो गाली नहीं दे सकता उसके बाद में
<laughs> हाँ, तो फिर बाकी चीजों पे कुछ भी बोलो उस पे मत ऑफेंड होइयो। हाँ। नहीं, वो तो नेवर एंडिंग है उस, हाँ, हाँ, वो तो नेवर एंडिंग बैटल है मुझे लगता है। जैसे बहुत पहले जब मैंने आईफोन पे बनाया था तो आईफोन पे गालियां, मैंने कहा तुम्हारे पास है भी नहीं, तुम्हारे पास है भी नहीं, तुम कैसे बोल रहे हो यार।
वो। हाँ वो चीज है, वो वही वही तो भाई पता नहीं।
<laughs> तू बनारस में बैठा भी नहीं होगा, तू वहां पे है भी नहीं, तू दिल्ली में बैठ के बनारस की मिठाई पे दूसरा बंदा खा के आ रहा है और तू उस पे ऑफेंड हो रहा है।
पर, पर पॉजिटिव पार्ट आप देखिए कि मैं जहां पर भी जा रहा हूँ किसी चीज के बारे में मजाक उड़ा रहा हूँ, सबको पता है कि ये टाइम मस्ती कर रहा है, ये किसी को बुरा दिखाना मेरा मकसद नहीं।
Comedian है। हाँ, हाँ, हाँ। सही बात है। हाँ।
और वहां मान लो मैं गया किसी जगह पे और बोला कि भाई इन लोगों ने डांट के भगा दिया मेरे में, तो यही होता है।
हाँ।
उसके वेन्यू वाले ऑनर फोन कर रहे हैं कि भाई आप आए थे यहाँ पे, अगली बार आप हमारे यहाँ आना, हॉस्पिटलिटी का आप हमारे गेस्ट हो।
हाँ, नाइस, नाइस,
तो ये चीज़ मुझे लग रही है कि भाई आ, शायद कहने का तरीका है या पर्सनैलिटी लोगों को पसंद है या जो भी है, मुझे मज़ा आ रहा है।
बढ़िया बढ़िया, बहुत मजा आया रवि भाई। आ, <laughs> हमारे हाँ, ये लंबी बात चल सकती है, बट मुझे लगता है कि फिर हम एडिट में काट देंगे तो कोई पॉइंट नहीं है, इससे बेटर है दोबारा बाद में करेंगे, <laughs> करने के लिए तो नहीं आए इतनी दूर से।
सेम सेम here, बहुत लंबी बात चल सकती थी हमारी, कटने के लिए तो नहीं आएंगे।
तो I think इस पॉडकास्ट को यही समाप्त करते हैं। काफी मजा आया, थैंक यू सो मच भाई for coming to the podcast, thank you.
बहुत बहुत हाँ।
मुझे पता है गाइस आपने वीडियो एंड तक देखा है तभी तो आप यहाँ पे पहुंचे हो। तो गाइस अगर आपको ये कॉन्वर्सेशन पसंद आई है तो इस चैनल को लाइक करो, मुझे बताना आप किस गेस्ट को देखना चाहते हो, मैं कोशिश करूंगा, जान लगा दूंगा कि वो बंदा हमारे साथ बैठा हो। ऑल्सो अगर आपको ये कॉन्वर्सेशन पसंद आई है और ऐसी फ्यूचर में आप और कॉन्वर्सेशन सुनना चाहते हो तो don't forget to subscribe to our channel. I will see you in next episode of Kaafi Wild Hai Show with GuptaJi.